Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE prelims के लिए art and culture की हमारी जो सीरीज चल रही है उसमें आज हम Indian theatre पढ़ने जा रहे हैं। यानी आज हम समझेंगे कि किस किस तरह के थिएट्रिकल आर्ट्स जो हैं वो इंडिया में परफॉर्म किए जाते रहे हैं और किए जा रहे हैं। सो क्लासिकल थिएटर, उसके अलावा फोक थिएटर्स को आज हम समझेंगे, राइट। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं so make sure they watch each and every previous video. Ancient और मेडिवल की सीरीज जो है वो कवर हो चुकी है, मॉडर्न और कल्चर की सीरीज अभी हमारी चल रही है, राइट। सो कॉन्सेप्ट चैनल पर आपको ये सारी वीडियोस मिल जाएंगी। प्लेलिस्ट में जाइएगा कॉन्सेप्ट चैनल की, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी मॉडर्न, एंशिएंट, मेडिवल और कल्चर की अलग-अलग। और जब आप मॉडर्न की सीरीज में जाएंगे ना तो आपको बीच में कुछ सेशंस मिसिंग नजर आएंगे। वो सेशंस मैंने एक्चुअली स्पेशल क्लासेस में करवाए हैं लाइव। तो अगर आप थॉरली फॉलो करना चाहते हैं पूरी सीरीज को तो स्पेशल क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ेगी आपको। और उन सभी स्पेशल क्लासेस के लिंक आपको कहाँ से मिलेंगे? मेरे Telegram channel Chauhan sir history, right. उसके अलावा इन सभी सेशंस के पीडीएफ आपको वहाँ से मिलेंगे। और अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं, इसी नाम से आपको मैं इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगा, ठीक है। उसके अलावा इन सभी सेशंस में जो मैंने सवाल पूछे हैं उनके जवाब मुझे कमेंट में दें और अपना फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करें कि आपको सेशंस अच्छे लगते हैं, बुरे लगते हैं, या जैसा भी आप फील करते हैं सेशन के बारे में, राइट। उसके अलावा अगर आप अपने घर के कंफर्ट में बैठकर UPSC CSE के लिए थॉरली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो Unacademy लेकर आया आपके लिए subscription plans plus and iconic, जिसमें प्लस प्लान में आपको डेली की लाइव क्लासेस मिलती हैं, हाईली स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं, लाइव टेस्ट और क्विजेज मिलते हैं और unlimited access to the content मिलता है। लेकिन प्लस से बेटर है आइकॉनिक प्लान्स। क्यों? क्योंकि आइकॉनिक प्लान्स में आपको personal guidance, test analysis, expert guidelines, study material और स्टडी प्लानर, ये एडिशनल फीचर मिल रहे हैं। प्लस वाले तो मिलेंगे ही, इन एडिशन टू that ये फीचर्स भी आपको मिल रहे हैं, राइट। उसके अलावा रिपोर्ट एंड विन बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव Unacademy ने लिया है। अगर आपको कभी भी ऐसा लगता है कि मेरे किसी भी कंटेंट में कोई भी इनअप्रोप्रिएट, किसी भी वीडियो में कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट का मैंने इस्तेमाल किया, तो हर वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, उस फॉर्म को फिल करके आप रिपोर्ट कर सकते हैं, राइट। उसके अलावा स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर क्या आपके ही सेशन केवल काफ़ी रहेंगे, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको अपनी तैयारी को टेस्ट भी तो करना पड़ेगा, राइट। सो अपनी तैयारी को टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, आपको एग्जामिनेशन का प्रेशर हैंडल करने की प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। उसके लिए Unacademy लेकर आया आपके लिए test series, 80 test every year, जिसमें 50 प्रीलिम्स के और 30 मेंस के, 20 फुल लेंथ प्रीलिम्स के लिए 20 फुल लेंथ, 12 सेक्शनल और 18 टॉपिक वाइज, जिसकी वर्थ है 30,000 रुपीज़।
लेकिन अगर आप जीएस प्लस ऑप्शनल या आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल को सब्सक्राइब करते हैं, एक साल या उससे ऊपर के प्लान को सब्सक्राइब करते हैं, तो ये आपको साथ में मिल रही है, राइट। एक साल या उससे ऊपर के प्लान के साथ मिल रही है आपको ये टेस्ट सीरीज 80 टेस्ट की। उसके अलावा Unacademy प्रॉमिस एक बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है Unacademy का, ठीक है। अगर आप दो साल का या उससे ऊपर की Subscription लेते हैं तो आपको Unacademy का प्रॉमिस मिलता है। क्या है Unacademy promise? Unacademy promises to give one year extension if you do not clear UPSC exam with two year subscription. अगर आप दो ईयर Subscription के साथ क्लियर नहीं करते हैं UPSC का एग्जाम तो आपको एक ईयर का एक्सटेंशन और मिल जाता है। कहीं और मिलेगा आपको ऐसा ऑफर? Unacademy को अपने, हमें, हमारी पूरी टीम को अपने कंटेंट पर इतना भरोसा है कि अगर आप दो साल प्रिपेयर करते हैं हमारे साथ और फिर भी अगर आप नहीं क्लियर कर पाते हैं Unacademy UPSC CSE का एग्जामिनेशन, तो एक साल का एक्सटेंशन आपको हमारी तरफ से दिया जाता है, राइट। ऑफर सात जुलाई तक एंड हो जाएगा। सब्सक्राइब करें और कोड यूज कीजिएगा Chauhan sir हिस्ट्री सब्सक्राइब करने के लिए, राइट। इसमें फर्स्ट से सेवन जुलाई के बीच में प्रॉमिस वीक है, जिसमें आपको Unacademy के नोट्स मिलते हैं, गारंटीड Subscription मिलता है टिल मेंस, ठीक है। उसके अलावा get SSC plus bank exam subscription within every one year subscription onward, ये आपको साथ में मिल जा रहा है, ठीक है। उसके अलावा Unacademy promises every two year subscription, test series मिल रही है आपको। और अगर आप कॉम्बो लेते हैं, जीएस प्लस ऑप्शनल अगर आप लेते हैं, तो उसमें आपको 25% प्लस 10% डिस्काउंट तो मिल ही रहा है। तो ये बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है, ठीक है। मेक श्योर कि आप इसे देखें, पढ़ें, अच्छे से समझें। पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर मेरे, और सोचिए, विचार कीजिए, काफ़ी बेहतरीन इनिशिएटिव लिया Unacademy ने, राइट। उसके अलावा महा Subscription ऑफर, अगर आप जुलाई के मंथ में अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो एक ईयर का Subscription आपका मेंस 2022 तक और दो ईयर का Subscription आपका मेंस 2023 तक वैलिड रहता है। और अगर आप दो ईयर का Subscription लेते हैं तो उस पर आपको सात जुलाई से पहले पहले Unacademy का प्रॉमिस भी मिल रहा है कि अगर दो ईयर का Subscription लेने के बावजूद आपका क्लियर नहीं हो रहा है तो एक साल का आपको Subscription और मिल जाएगा, राइट। और जीएस प्लस ऑप्शनल और आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल को अगर आप सब्सक्राइब करते हैं, मतलब अगर आप कॉम्बो पैक लेते हैं जीएस प्लस ऑप्शनल, तो आपको 25% प्लस 10% डिस्काउंट मिल रहा है। That is a very generous offer, right. और 10% का डिस्काउंट आपको कैसे मिलेगा? अगर आप कोड यूज करेंगे मेरा, that is Chauhan sir history, right. तो GS plus optional, iconic GS plus optional, these are the discounted prices. So make sure कि आप सब्सक्राइब करें और यूज करें मेरे कोड को Chauhan sir हिस्ट्री, राइट। क्योंकि फिनिक्स रिवीजन बैचेस शुरू हो रहे हैं, एक ईयर के बैचेस, दो ईयर के बैचेस शुरू हो रहे हैं, तो अपनी preparation को, थॉरो preparation को शुरू कीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स 2024, 2023 में एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं, तो आपके लिए ये दो ईयर का जो Subscription है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। 83,100 का जीएस प्लस ऑप्शनल है और 1,17,750 का आइकॉनिक जीएस है, जिसमें आपको आइकॉनिक के फीचर भी मिल रहे हैं, ठीक है, आपको टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, आपको प्रिंटेड मटेरियल भी मिल रहा है। दो ईयर के Subscription में अगर आप सिलेक्शन नहीं होता है तो प्लस एक ईयर मिल रहा है साथ में, राइट। तो बहुत अच्छा ऑफर है, ज़रूर जो है वो इसके बारे में सोचिएगा। और मैं तो आपको यही कहता हूँ कि खुद पर इन्वेस्ट करना शुरू करें, this is the right time. अगर आप सोच रहे हैं कि Subscription लें तो this is the right time to invest, इससे बढ़िया ऑफर आपको और कहीं नहीं मिलने वाला है, राइट। और अगर आप इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं और अगर आप सोच रहे हैं कि एक साथ मैं इतना इन्वेस्ट नहीं कर सकता या नहीं कर सकती या नहीं करना चाह रहे हैं आप, ठीक है, सो लोन फॉर UPSC बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है आपके लिए, जिसमें कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं, कोई हिडन चार्ज नहीं, कोई इंटरेस्ट नहीं। Unacademy UPSC preparation के लिए आपको लोन दे रहा है अपनी तरफ से, राइट। बहुत मिनिमल पेपर वर्क, दो घंटे के अंदर अप्रूवल और बहुत फ्लेक्सिबल टेन्योर। और ये कोड यूज़ करें, हर वीडियो के नीचे आपको एक कोड मिल जाएगा यूट्यूब वीडियो के नीचे नई, और मेक श्योर कि आप लोन का प्रोसीजर एक्सेस, एक्सेस करें और समझें कि आपको इन्वेस्ट करना क्यों ज़रूरी है, राइट। और अगर आप एक साथ इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं तो आप इंस्टॉलमेंट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं और अपनी कन्वीनियंस से आप इंस्टॉलमेंट दे सकते हैं। बहुत फ्लेक्सिबल है टेन्योर्स, राइट, रिपेमेंट के। उसके अलावा ट्वेंटी बुक्स का सेट तो मैंने आपको बताया ही अवेलेबल है। अगर आप एक साल या उससे ऊपर का प्लान लेते हैं तो ये टेन थाउजेंड की वर्थ का ट्वेंटी बुक्स का बहुत बेहतरीन UPSC CSE का मटेरियल जिसमें हंड्रेड परसेंट कोर्स कवर हो रहा है आपको साथ में मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा Unacademy अनरेवल UPSC एक और इनिशिएटिव है Unacademy का, ठीक है। One stop solution for prelims practice MCQs, three videos per day आपको मिलती हैं जिसमें टेन क्वेश्चंस होंगे पर वीडियो, फाइव बिगिनर लेवल के और फाइव एडवांस लेवल के। हिंदी और बाइलिंगुअल दोनों में अवेलेबल होगा। Subscription के लिए लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, मेक श्योर आप सब्सक्राइब करें और कोड यूज कीजिएगा Chauhan sir हिस्ट्री, राइट। उसके अलावा फ्री टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, path finder, rise, world affair unlock करने के लिए कोड यूज करें Chauhan सर हिस्ट्री। और स्कॉलरशिप टेस्ट Unacademy Combat हर संडे हिंदी और इंग्लिश में होता है। चार करोड़ के पूल में से आपको स्कॉलरशिप मिलती है। सिक्सटी मिनट्स में सिक्सटी क्वेश्चन करने होंगे, आप अपने एंड्रॉइड डिवाइस पर भी दे सकते हैं। तो दिस यू गाइज ऑल, ये आप लोग जो है वो पहले से जानते ही हैं, ठीक है। एनरोल करें, कोड यूज कीजिएगा Chauhan सर हिस्ट्री, राइट। और मैं बार बार बोलता हूं कि start investing on yourself. ये आपको आज ऐसा ना हो कि आपको कुछ समय बाद समझ आए और देर ही हो जाए तब तक, ठीक है। तो एक ईयर और दो ईयर के प्लान्स में बहुत बेहतरीन ऑफर है आपके लिए, ठीक है, जिसमें जीएस प्लस ऑप्शन, अगर आप कॉम्बो ऑफर लेते हैं तो आपको जीएस के सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, ऑप्शनल की आप तैयारी कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल आपको मिल रहा है, राइट। उसके अलावा टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है, ठीक है। और अगर आप आइकॉनिक को सब्सक्राइब करते हैं तो आइकॉनिक के फीचर्स आपको मिल रहे हैं, right. Personal guidance, personal mentoring आपको मिल रही है, टेस्ट एनालिसिस आपको मिल रहा है, आपके टेस्ट को एनालाइज करके बताया जाएगा कि कहाँ पर कमी है, कहाँ पर ठीक है, राइट। तो अगर आप ऑनलाइन प्रिपेयर करने जा रहे हैं तो मैं आपको अपनी तरफ से पूरे कॉन्फिडेंस में बात ये बोल सकता हूँ कि Unacademy से बेटर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आपको और कहीं नहीं मिलेगा। बेशक आप ट्राई कर लीजिए, घूम फिर के आपको Unacademy की तरफ आना ही पड़ेगा। मैं बस ये कह रहा हूँ कि ऐसा ना हो कि लेट हो जाए आप, इसलिए जल्द से जल्द इन्वेस्टमेंट करें खुद पर। ऑलराइट, सो शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। आज हमें पढ़ना है Indian theatre. So Indian theatre के बाद हम पढ़ेंगे पपेट्री। पपेट्री तो ये एक ही बेसिकली एक ही टॉपिक है, Indian theatre एंड पपेट्री। लेकिन आज हम थिएटर वाला पार्ट पढ़ेंगे, नेक्स्ट सेशन में हम इंडियन पपेट्री को समझेंगे, ठीक है। पपेट्री समझते हैं ना आप, राइट? कोई बात नहीं, नहीं समझते हैं तो अगले सेशन में मैं आपको मैं फुल एक्सप्लेन करूंगा कि क्या है पपेट्री। लेकिन अभी हम थिएटर के बारे में समझते हैं। सो इंडियन थिएट्रिकल आर्ट्स को आज जो मैं आपको करवाऊंगा ना, आप ये देखेंगे कि काफी सारी चीजें तो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं इंडियन थिएट्रिकल आर्ट्स की, या काफी जुड़ती हुई आपको नजर आएंगी। क्यों? क्योंकि म्यूजिक, इंडियन म्यूजिक हमने कवर किया अच्छे से, ठीक है, हिंदुस्तानी, कर्नाटिक और फोक म्यूजिक को हमने समझा। फिर हमने डांसेस को देखा था जिसमें हमने classical as well as folk dances समझे थे, राइट। आज हमें थिएटर को देखना है, लेकिन ये इंडियन म्यूजिक, इंडियन डांसेस और Indian theatre के लिए एक ऐसी किताब है जिसमें इन तीनों के बारे में जानकारी दी गई है। और जितना भी classical music, classical dances, classical theatre है, राइट, क्लासिकल संस्कृत जो ड्रामाज और प्लेज हैं, वो उस एक किताब में से, मतलब जो उस किताब में गाइडलाइंस दी गई है ना, जो रूल्स बनाए गए हैं, उन्हीं पर बेस्ड है वो म्यूजिक, डांसेस और थिएटर। और उस किताब का नाम आप भली भांति जानते हैं, उस किताब का नाम है नाट्य शास्त्र, भरत मुनि द्वारा लिखी गई, ठीक है। So that means Indian music, Indian dances और नाउ क्लासिकल थिएटर्स, हमारे तीनों जो हैं वो ऑलमोस्ट हमें कनेक्टेड नजर आएंगे। क्यों? क्योंकि क्लासिकल थिएटर में जो डांस परफॉर्मेंसेस की जाएंगी वो हमें इंडियन डांसेस में से निकल, निकलती हुई आएंगी, क्लासिकल डांसेस में से। क्लासिकल थिएटर में जो म्यूजिक परफॉर्म किया जाता है वो हमारा क्लासिकल म्यूजिक ही तो है, right, Carnatic as well as क्या बोलते हैं, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक। तो इतना तो हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं, ठीक है, कि क्लासिकल म्यूजिक क्या है, क्लासिकल डांसेस क्या है, नाट्य शास्त्र क्या है। आज हम थिएटर के बारे में समझते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो थिएटर में हम classical theatre as well as folk theatre को समझेंगे और हम ये पाएंगे कि फोक थिएटर में भी हमें क्लासिकल म्यूजिक और क्लासिकल डांसेस के एलिमेंट देखने को मिलेंगे, ठीक है। फोक थिएटर में भी, क्लासिकल थिएटर में तो मिलते ही हैं संस्कृत क्लासिकल जो प्लेज होते हैं, लेकिन फोक थिएटर में भी हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। सो इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल्स आज हम, सो प्री ओरिएंटेड ये सेशंस हैं, सो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी पकड़ किस पर रहेगी, फैक्ट्स पर रहेगी। लेकिन ये कॉन्सेप्ट्स जो मतलब क्लासिकल म्यूजिक, क्लासिकल थिएटर को जोड़ने के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, हम इन्हें भी साथ के साथ लेते चलेंगे, ठीक है। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा हमारी कोशिश रहेगी कि हम फैक्ट्स को अच्छे से एनालाइज करें, समझें और कोशिश करें कि वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा समय तक रिटेन्ड रहें, है ना। कॉन्सेप्ट्स के साथ फैक्ट्स को ऐसे जोड़ें कि वो ज़्यादा से ज़्यादा समय तक हमारे दिमाग में सेट रहे। कुछ इसी तरह की हमारी पढ़ने की, पढ़ाने की फिलॉसफी भी है, राइट। खैर, थिएटर को समझना शुरू करते हैं। पहला पॉइंट देखते हैं, the tradition of theatre in India goes back to more than 5000 years ago. So theatrical performances 5000 साल पहले से ही भारत में की जा रही हैं, यानी कि ब्रॉन्ज एज से ही हमें थिएटर की, मतलब ब्रॉन्ज एज यानी कि, अ, हड़प्पा सभ्यता और उसके बाद के समय से ही हमें थिएटर के बारे में जानकारी मिलनी शुरू हो जाती है, राइट। लिटरेरी सोर्स में देखें तो भरत मुनिज नाट्य शास्त्र जो है वो हमारे पास सबसे पहला, वैसे तो ऋग्वेद, अथर्ववेद में भी हमें डांसेस, ड्रामा, थिएटर इन सब के बारे में जानकारी मिलती है, लेकिन एक proper dedicated literature, drama, dance यानी कि थिएटर, डांस और म्यूजिक पर जो है वो किताब हमें कौन सी मिलती है, भरत मुनि की, जिसकी डेट क्या रखी गई है, सेकेंड सेंचुरी बीसी से सेकेंड सेंचुरी सीई के बीच में कहीं लाई करती है भरत मुनि की नाट्य राष्ट्र, नाट्यशास्त्र, ठीक है। यानी कि पोस्ट मौर्य पीरियड में हमें इंडियन क्लासिकल थिएटर डेवलप होता हुआ नजर आता है, ठीक है। और वैसे एलिमेंट्स हमें 5000 साल पुराने नजर आ रहे हैं, लेकिन proper evidences with literary source हमें और आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी, क्योंकि भरत मुनि की नाट्यशास्त्र में जो ड्रामा, जो डांसेस, जो म्यूजिक के बारे में बताया गया है, हमें जो रॉक कट आर्किटेक्चर है, टेम्पल आर्किटेक्चर है, ठीक है, उनमें जो स्कल्पचर्स देखने को मिलते हैं वो हमारे आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज की तरह सर्व करते हैं, right. So Bharat Muni's Natya Shastra is world's first and earliest book on drama, ठीक है। सेकेंड सेंचुरी बीसी से सेकेंड सेंचुरी सीई के बीच में ड्रामा के लिए अर्लीएस्ट बुक इंडिया से निकलती हुई आती है, that is Natyashastra written by Bharat Muni. It covers almost every aspect of drama such as production, stage design, makeup, music, dances. तो मैंने आपको बताया ना, नाट्यशास्त्र में कुल 36 चैप्टर हैं, जिसमें मेजॉरिटी ऑफ चैप्टर्स जो हैं वो they are dedicated to drama. और ड्रामा के या थिएटर के सारे एस्पेक्ट्स, कि स्टेज कैसे सेट किया जाता है, ऑडियंस क्या हो, कौन किस तरह की ऑडियंस के लिए कैसी परफॉर्मेंस दी जाती है, अलग-अलग टाइप ऑफ ऑडियंस, अलग-अलग टाइप ऑफ परफॉर्मर्स, राइट। क्योंकि उसमें म्यूजिक के बारे में भी सारी जानकारी है, डांसेस के बारे में भी सारी जानकारी है, ठीक है। तो डांस परफॉर्मेंसेस कैसे की जाती हैं, उसके अलावा, अ, जो ड्रामा परफॉर्मेंसेज है वो कैसे की जाती है, म्यूजिक कैसे परफॉर्म किया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें, राइट। मेकअप कैसा होगा, स्टेज का डिजाइन कैसा होगा, ठीक है। According to Natya Shastra, Indian theatre has a divine origin and is attributed to the Natya Ved, the holy book created by Lord Brahma. So Natya Shastra में ये बात लिखी मानी गई है कि नाट्य, नाट्य वेद लिखा है स्वयं ब्रह्मा जी ने, और नाट्य वेद में नाट्य, नृत्य, नृत्य इन सब के बारे में जानकारी दी गई है, ठीक है। सो ड्रामा के बारे में भी जानकारी दी गई है नाट्य वेद में, वे-, स्वयं ब्रह्मा जी द्वारा लिखा गया है, right. Next, Indian theatres reflect reality. अब Indian theatre की थीम क्या होती है? सो Indian theatre जो है वो अब प्रेजेंट डे का जो थिएटर होगा वो प्रेजेंट डे की जो कंटेम्प्रेरी सोशियो पॉलिटिकल जो सिनेरियो चल रहे हैं उसको डिपिक्ट करने की कोशिश करेगा, ठीक है। पुरानी जो मतलब स्टोरीज हैं, पुराणों से जो कहानियां निकली हैं या जो एपिक्स हैं वहाँ से जो कहानियां निकली हैं, वहाँ से जो, अ, क्या बोलते हैं सीन निकले हैं या वहाँ से जो इवेंट्स निकले हैं उनको तो वो डिपिक्ट करते ही हैं, लेकिन कंटेम्प्ररी थोड़ा सा जो है वो सटायरिकल एलिमेंट भी देखने को मिलता है, सोशियो पॉलिटिकल एक क्रिटिक भी देखने को मिलता है, राइट। सो अगर प्रेजेंट डे में ऐसा देखने को मिल रहा है तो पहले भी ऐसा रहा होगा, ये स्पेकुलेट करने में कोई मतलब आप स्पेकुलेट किया जा सकता है, मतलब क्योंकि आगे जो आपको एग्जांपल्स दूंगा तो वही आपको दिखेगा, सोशियो पॉलिटिकल क्रिटिक जो है वो नजर आएगा उस समय का, ठीक है। Indian theatres reflect realities of society as well as illustrate the divine aspect of life. Theatre in India started as narrative. अब थिएटर शुरू कैसे हुआ? तो सबसे पहले जो इंडियन होली स्क्रिप्चर्स हैं, ठीक है, जो लिटरेरी वर्क्स हैं, उनमें जो कहानियां, उनमें जो स्टोरीज बताई गई हैं उनको नरेट करने के लिए, ठीक है, शुरू किया गया थिएटर को, और इवेंचुअली वो एक परफॉर्मिंग आर्ट के रूप में डेवलप हुआ। Narrative form with recitation, singing and dancing becoming the inalienable part of it. तो ड्रामा तो है ही, सिंगिंग भी है और डांसिंग भी है, तीनों चीजें, राइट। सो म्यूजिक भी है, डांस भी है और ड्रामा, तीनों चीजें जो है वो थिएटर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रूप बन गया, ठीक है। सो that means एक theatrical performance is not just drama, right. मतलब जो किरदार हैं वो स्टेज पर आकर केवल ड्रामा नहीं करके जाएंगे, ठीक है, उसके अलावा डांस परफॉर्मेंसेस भी होंगी, म्यूजिकल सीक्वेंसेस भी होंगे, ठीक है। The emphasis on narrative elements made Indian theatre essentially theatrical right from the beginning. But difference होगा ना एक डांस परफॉर्मेंस और एक थिएट्रिकल परफॉर्मेंस में। थिएट्रिकल परफॉर्मेंस में ड्रामा वाला एलिमेंट ज्यादा होना चाहिए, है ना, डांस वाला एलिमेंट कम होना चाहिए, अदर डांस अदरवाइज तो वो एक डांस परफॉर्मेंस हो गई ना, राइट। उसको आप एक थिएट्रिकल परफॉर्मेंस कैसे कहोगे? तो थिएट्रिकल परफॉर्मेंस ऑब्वियसली उसकी वेटेज ज्यादा है, लेकिन डांस परफॉर्मेंस भी हो रही है उसमें और म्यूजिक तो है ही, ठीक है।
Next, as a result the theatre in India encompasses all other form of literature and fine art such as dance, music, drama, literature etcetera. ठीक है, सो आज हम बहुत बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल्स देखेंगे। पहले क्लासिकल थिएटर देखते हैं, क्लासिकल प्लेज देखते हैं जो संस्कृत प्लेज हैं, फिर उसके बाद फोक थिएटर की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्लासिकल या संस्कृत थिएटर क्या है? It was the earliest form of theatre of India. It started around 2nd century BCE and flourished between 1st century and 10th century CE, which was a period of relative peace in Indian history. ठीक है, क्योंकि फिर उसके बाद तुर्की आ गए, फिर तिमूरी आ गए और फिर जो है वो कल्चर मिक्स होना शुरू हो गया। लेकिन सेकेंड सेंचुरी बीसीई से टेंथ सेंचुरी सीई तक का जो पीरियड है उसमें आप ये मान सकते हैं कि धीरे-धीरे जो संस्कृत मतलब जो क्लासिकल, अ, आर्ट्स हैं, फाइन आर्ट्स हैं, वो डेवलप हुई हैं। ठीक है, जिसकी शुरुआत सेकंड सेंचुरी यानी पोस्ट मौर्य पीरियड से आप कह सकते हैं कि उसकी शुरुआत जो है वो हो गई। ठीक है, hundreds of plays were performed during this phase. The most commonly performed Sanskrit plays were based on drama composed by Bhasa, Shudraka, Kalidas and others, right? So Sanskrit language का एज अ मतलब Sanskrit language as a strong मतलब संस्कृत लैंग्वेज स्ट्रांग कब होने लगी? पोस्ट मौर्य पीरियड में। ठीक है, और फिर संस्कृत लैंग्वेज का स्ट्रांग होने का मतलब क्या है कि उसका जो है वो फिर लिटरेरी वर्क भी स्ट्रांग हुए। इसलिए हमें सेकेंड सेंचुरी बीसीई के बाद संस्कृत लिटरेरी वर्क जो है वो बहुत स्ट्रांग होते हुए नजर आएँगे। ठीक है, सो लिटरेरी वर्क में नाट्यशास्त्र भी आ जाएगा। तो एक बार नाट्यशास्त्र आ गया, उसके बाद जितने भी ड्रामेटिस्ट रहे हैं उन्होंने जो प्लेज लिखे हैं वो नाट्यशास्त्र पर बेस्ड लिखे हैं, और उनके प्लेज को अलग-अलग राजा महाराजाओं ने, अलग-अलग फ्यूडल लॉर्ड्स ने अपनी-अपनी कैपेसिटी में परफॉर्म करवाया है अपने कोर्ट्स में या जहाँ पर भी पब्लिक गैदरिंग्स, मतलब जो भी सेरेमोनियल, मतलब समझ रहे हैं कहाँ कहीं जहाँ पर भी सेरेमनी हो रही है वहाँ पर प्लेज जो है वो परफॉर्म करने की रही है पुरानी रीत क्लासिकल मतलब एंशिएंट टाइम में या एंटिक्विटी के टाइम में इंडिया में। ठीक है, सो वो फर्स्ट सेंचुरी सी से टेंथ सेंचुरी सी के बीच में हमें देखने को मिला ही है, राइट। सो मुख्य राइटर्स हैं भास, शूद्रक, कालिदास, ऐसे कुछ राइटर्स के प्लेज आज हम समझेंगे। ठीक है, मतलब एग्जाम्पल उठाएँगे, ऐसा नहीं है उन प्लेज के अंदर घुसेंगे कि क्या कैरेक्टर्स हैं, क्या स्टोरीज है, क्या प्लॉट है, कौन-कौन से सीन है वहाँ पर, नहीं, राइट। हमें क्योंकि अभी हम केवल प्री में हैं, प्री के लिए हमें फैक्ट्स उठाने हैं, मेंस के लिए हमें कॉन्सेप्ट में घुसेंगे हम जब हम मेंस के लिए प्रिपेयर करेंगे अलग से। लेकिन पहले मेंस के लिए प्रिपेयर करने के लिए आपके पास एक बैकग्राउंड होना चाहिए थरो, तब जाकर आप मेंस के लिए जो है वो अच्छे से समझ सकेंगे। लेकिन मैं हमेशा की तरह बोलता हूँ, एग्जामिनेशन में तभी बैठे जब आप मेंस रेडी हो, right. The Sanskrit dramas were full of poetic, literary myths and historical elements. तो जो संस्कृत ड्रामा रहते होंगे, उसमें जो है वो आपको डिवाइन एलिमेंट दिख जाएगा, ठीक है। मतलब अन्य रस भी होंगे, जैसे श्रृंगार भी होगा, वीर रस भी होगा, क्योंकि वो तो डिपेंड करता है ना कि स्टोरी किस तरह की है। अगर महाभारत से रिलेटेड है तो उसमें मतलब नवरस जो है वो सारे नजर आएँगे। अब ये नवरस कहाँ से निकला है? नवरस नाट्य शास्त्र से निकला है। नाट्य शास्त्र के कंपाइल हो जाने के या कंपो मतलब नाट्य शास्त्र लिखी जाने के बाद के जो प्लेज हैं आप में नाट उसमें आपको नाट्य शास्त्र के एलिमेंट देखने को मिलेंगे। अब मैं ये बाद में क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अगर आप अमोघ, सॉरी not अमोघ वर्षा, आ, क्या नाम इनका, अश्वघोष, यस अश्वघोष और भास के अगर आप भाषा के अगर आप ड्रामा देखेंगे तो उसमें आपको नाट्यशास्त्र के एलिमेंट कम नजर आएँगे, ठीक है। वो इतना स्ट्रिक्टली नाट्यशास्त्र वाले पॉइंट्स को फॉलो करता हुआ नहीं नजर आएगा। लेकिन उसके बाद अगर आप कालिदास के देखेंगे, ठीक है, और मतलब शूद्रक के देखेंगे, भावभूति के, हर्षा के, इन सब के प्लेस को अगर आप देखेंगे तो उसमें आप पाएँगे कि स्ट्रिक्टली नाट्यशास्त्र को फॉलो किया गया है, ठीक है। सो अश्वघोष और भास माना जा सकता है कि नाट्यशास्त्र से पहले या उसके कंटेम्प्रेरी, जब तक नाट्यशास्त्र इतना फेमस नहीं हुआ, ठीक है, नाट्यशास्त्र एज अ मतलब उसको एक्सेप्ट नहीं कर लिया गया पूरे इंडिया में, या जहां जहां पर ड्रामास जो हैं वो मतलब लिखे जा रहे थे वहां वहां पर जो है वो नाट्यशास्त्र को एज अ मतलब समझ रहे हैं कि वो उसको एज अ सिलेबस नहीं मान लिया गया था कि ये सिलेबस है और इसमें से हमें तैयारी करनी है, ठीक है, मतलब अपना जो है वो आ, क्या बोलते हैं, ड्रामा जो है वो कंपोज करना है, ठीक। In ancient India the plays were generally of two types, लोकधर्मी और नाट्यधर्मी। अब ये लोकधर्मी नाट्यधर्मी ये नाट्यशास्त्र से निकल रही है सारी टर्मिनोलॉजी है। लोकधर्मी क्या है, जो फोक है, है ना, जो आम जनता परफॉर्म करती है, जिनके एक्सप्रेशंस जो है वो बहुत ज्यादा रियल फोक्सी हो थोड़ा सा, ठीक है, बहुत ज्यादा रियलिस्टिक हो, राइट, उसमें ज्यादा जो है वो आ, मतलब ड्रामेटिक फ्लेयर उसमें ज्यादा ना हो, एग्जेजरेशन ओवर एग्जेजरेशन ना हो इमोशंस का। जिस तरह कथकली एक बहुत ज्यादा जो है वो क्या है, नाट्यधर्मी डांस परफॉर्मेंस है, तो उसी तरह लोकधर्मी और नाट्यधर्मी थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस भी होती हैं। लोकधर्मी थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस में इतना ज्यादा एम्फेसिस नहीं होता, ओवर एग्जेजरेशन मतलब नहीं होता इमोशंस का, ठीक है, बहुत ज्यादा रिलेटिव जो है वो मतलब समझ रहे हैं, बहुत रियल इमोशंस होते हैं, ठीक है। और दूसरी साइड नाट्यधर्मी में बड़ा चढ़ा कर इमोशंस दिखाए जाते हैं, ठीक है। लोकधर्मी were realistic depictions of daily life while Natyadharmi at stylized narration and symbolism, ठीक है।
आगे अब देखते हैं कुछ संस्कृत प्ले राइट। सो लोकधर्मी नाट्यधर्मी समझ आया आपको, ठीक है। क्लासिकल थिएटर, नाट्यशास्त्र की टर्म्स, नवरस वगैरह वो सब होगा इसमें, ठीक है। अब सबसे पहले देखते हैं Ashvaghosha, Sanskrit playwright and their compositions, क्या क्या कंपोजिशन। सबसे पहले अश्वघोष की बात करते हैं तो ये तीन प्लेज हैं अश्वघोष के इंपॉर्टेंट, और भी हैं लेकिन ये तीन इंपॉर्टेंट प्लेज हैं। सारे प्लेज नहीं इंक्लूड करेंगे हम, इंपॉर्टेंट प्लेज को ही समझेंगे, ठीक है। तो सरिपुत्र परकर, प्रकरण, ठीक है। सरिपुत्र कौन है? सरिपुत्र जो है वो बुद्ध के सबसे पहले दो शिष्यों में से एक हैं, मतलब मेल शिष्यों में से एक हैं, सरिपुत्र उनका नाम है, ठीक है। और कहानी ये है कि किस तरह सरिपुत्र जो है वो बुद्धिज्म अडॉप्ट करते हैं, बुद्ध की शिक्षाओं को समझते हैं और बुद्ध के चेले बनते हैं, ठीक है। One of the earliest examples of classical Sanskrit theatre किसने लिखा है? अश्वघोष ने लिखा है। फर्स्ट सेंचुरी सीई की बात है, राइट। नेक्स्ट आएगा बुद्ध चरित्र। अब बुद्ध चरित्र as the name suggest, Buddha के जीवन की जितनी भी घटनाएं हैं या ज्यादातर घटनाओं को प्ले के रूप में जो है वो शो किया गया है, ठीक है। This is an epic poem on the life of Gautam Buddha, ठीक है। एपिक पोएम के रूप में है लेकिन इस पोएम को थिएट्रिकली फिर परफॉर्म भी किया जाता है, राइट। उसके अलावा सौंदर नंदा, अब नंदा नाम का जो है वो एक और ब्रदर है बुद्ध का जो कि कन्वर्ट करता है किसमें, बुद्ध का हाफ ब्रदर है जो कि बुद्धिज्म में कन्वर्ट करता है, यानी कि बुद्ध की शिक्षा अपनाता है और बुद्ध का चेला बनता है, right. It is a poem with the theme of conversion of Nanda, Buddha's half brother. तो आपको ध्यान रखना है ये तीन प्लेज, सरिपुत्र प्रकरणा, बुद्ध चरित्र और सौंदर नंदा, किसके द्वारा लिखे गए हैं ये? अश्वघोष द्वारा। अश्वघोष क्या है? एक बुद्धिस्ट मॉन्क है, राइट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ड्रामेटिस्ट है, बुद्धिस्ट मॉन्क है। नेक्स्ट आएंगे कालिदास। अब कालिदास की डेट के ऊपर भी डिस्प्यूट है, फोर्थ सेंचुरी में रखें, सिक्स सेंचुरी में रखें, गुप्ता में रखें, पोस्ट गुप्ता में रखें, ठीक है। तो खैर आगे हम पढ़ेंगे कालिदास के बारे में डिटेल में, सो वहां पर उनकी ओरिजिन उन सबको समझेंगे, लेकिन अभी हमें देखना है कि कालिदास की रचनाएं क्या क्या। तो कालिदास ने दो एपिक पोएम्स लिखी, दो शॉर्ट पोएम्स लिखी, ठीक है, और ये तीन जो हैं वो प्लेज लिखे, राइट। तो वो दो एपिक पोएम्स और दो शॉर्ट पोएम्स कौन कौन सी हैं कालिदास की, काफी फेमस हैं, उनको तुरंत कमेंट में मेंशन करें क्या क्या है वो, ठीक है। सो यहां पर कालिदास का पहला जो प्ले है वो समझते हैं हम क्या है, अभिज्ञान शकुंतलम। महाभारत से निकलता हुआ ये, अ, क्या बोलते हैं प्ले है अभिज्ञान शकुंतलम, जिसमें शकुंतला और दुष्यंत की लव स्टोरी एक्सप्लेन की गई है, किस तरह वो नजदीक आते हैं और फिर बिछड़ जाते हैं और फिर कुछ समय बाद फिर मिलते हैं वो, राइट। और शकुंतला और दुष्यंत के प्रेम से जो पुत्र उनको प्राप्त होता है भारत, वही भारत जो है वो बाद में भारता क्लैन बनाता है और उसी भारता क्लैन में से कौरव और पांडव निकलते हैं जो कि आपस में लड़ते हैं और महाभारत हमें जो है वो होती हुई नजर आती है। ठीक है, सो अभिजान शकुंतलम बहुत इंपॉर्टेंट प्ले और उस, उस अभिजान शकुंतलम पर बेस्ड ये इमेज जो है वो ड्रॉ करी है राजा रवि वर्मा ने। ठीक है, ध्यान होना चाहिए आपको, ये शकुंतला है, ये पीछे मुड़कर देख रही है, राइट। अभिजान शकुंतलम पर बेस्ड है ये इमेज, ये पेंटिंग जो है वो ड्रॉ करी है राजा रवि वर्मा ने, ध्यान होना चाहिए आपको। उसके अलावा नेक्स्ट है मलव की, सॉरी, मालवी का अग्निमित्रा। ठीक है, मालविका अग्निमित्रा अगेन एक लव स्टोरी। कालिदास ने लव स्टोरी बहुत लिखी, मेघदूत जो लिखी है का-, कालिदास ने वो भी एक लव स्टोरी ही है। ठीक है, Malavika Agnimitra, the plot of the play revolves around king's love interest who is a maid in royal palace. So not as such king, लेकिन एक, हाँ, मतलब एक, मतलब क्या बोलते हैं, रॉयल्टी से ही बिलोंग करता है एक व्यक्ति जिसको एक रॉयल, एक मेड से जो है वो प्यार हो जाता है। मालविका नाम की मेड है और अग्निमित्रम जो है वो शुंग डायनेस्टी का किंग बना बाद में, पहले उस समय प्रिंस था, फिर किंग बना अग्निमित्रम, और उनकी ये लव स्टोरी है आपस में, मालविका अग्निमित्रा, बहुत इंपॉर्टेंट प्ले है। नेक्स्ट आएगा विक्रमो उर्वशीयम। ठीक है, विक्रमो उर्वशीयम क्या है? उर्वशी को जीता गया शौर्य से, वेलर से। It tells the tale of king Pururavasa. अब कई जगहों पर किंग विक्रमादित्य लिखा है, ठीक है, नहीं, किंग पुरुरवसा है, जिसको माना गया है कि पुरुरवसा क्या है, अ, क्षत्रियों में जो चंद्रवंश है उसका पहला किंग है ये पुरुरवसा, राइट, जिसने उर्वशी नाम की एक मतलब अप्सरा से प्रेम था और उनकी प्रेम कहानी की, कहानी की, कहानी के ऊपर जो है वो ये प्ले है, ध्यान रखना है आपको। Who is in love with a heavenly damsel, damsel Urvashi. तो ये तीनों ही प्ले जो है वो क्या है, लव स्टोरीज है कालिदास की। कालिदास की एपिक पोएम्स का थीम भी जो है वो कहीं ना कहीं श्रृंगार ही है, ठीक है, दिख जाएगा आपको। जो एपिक पोएम्स हैं उसकी या उसके अलावा जो छोटी पोएम्स हैं उसमें भी कहीं ना कहीं जो है वो श्रृंगार ही है। जो छह ऋतुओं के ऊपर उसने जो, अ, पोएम लिखी है या उसके अलावा मेघदूत जो लिखी है, ये वहां पर भी जो है वो रस श्रृंगार ही नजर आएगा आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आएंगे dramatist Bhasa. Some of his famous plays क्या है उनके? स्वप्न वसंतता महा, सॉरी, मध्य महायोगम, राइट। सो ये बेसिकली क्या है, Vasavadatta, sorry not Vasanta but Vasavadatta, ध्यान रखना आपको, स्वप्न वसवादत्ता मध्य मव्ययोगम। वसवादत्ता नाम की अवंती के शासक की पुत्री है, उसका ब्याह कराना चाहते हैं अवंती के शासक, और जिस पुरुष को वो मतलब सेलेक्ट करते हैं वो है क्या बोलते हैं कौशल का, sorry not Udayan, sorry Udayan से जो है उनकी शादी करने की वो शादी फिक्स करते हैं, तो उस पर बेस्ड ये एक प्ले है, ठीक है। नेक्स्ट उरुभंगम और कर्णभंगम, बहुत इंपॉर्टेंट, ये दो प्लेज हैं, उरुभंगम और कर्णभंगम। ये है आपका दुर्योधन से जुड़ा हुआ और ये कर्ण से जुड़ा हुआ है। इंडियन क्लासिकल प्लेज में से ये दो जो हैं वो ट्रेजिक प्ले हैं, ओनली एंड ओनली दो ये ट्रेजिक प्लेज हैं, यानी कि वो एक ट्रेजेडी के बारे में बताते हैं, मतलब जो मेन कैरेक्टर है वो अपनी, अब जैसे आप लोग जानते ही हैं महाभारत में दुर्योधन के साथ अंत में क्या हुआ, कर्ण के साथ अंत में क्या हुआ, तो ट्रेजेडी हुई उनके साथ, तो ये एक ट्रेजेडिक ट्रेजिक प्लेज हैं, ध्यान रखना है आपको। उरुभंगम और कर्णभंगम दोनों किसने लिखे हैं? भासा ने लिखे, ठीक है। नेक्स्ट आएगा Shudraka. He has composed three Sanskrit plays. सबसे पहला तो मरीचा काटिका, ठीक है। मरीच काटिका क्या है? The little clay cart. Marichjhatika में चारुदत्ता और वसंतवेद नाम की दो जो हैं वो कैरेक्टर हैं, मतलब ये भी एक लव स्टोरी ही है बेसिकली, ठीक है, जिसमें एक यंग बॉय होता है, उसको एक बहुत ही ज़्यादा रिच कोर्टिशियन से प्यार हो जाता है और इनकी लव स्टोरी है आपस में, राइट। उसके अलावा वीणा वसवदत्ता, ये भी एक लव स्टोरी है, Veena Vasavadatta. Short one act monologue Padma Parabharitika. Padma Parabharitika क्या है बेसिकली कि एक, एक व्यक्ति जो है वो पूरी स्टोरी सुना रहा है, मोनोलॉग कहते हैं इसे, जिसमें एक डायलॉग क्या होता है, डायलॉग, डाय वर्ड का मतलब क्या होता है, दो, दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं। मोनोलॉग क्या है, एक ही व्यक्ति मतलब वर्णन दे रहा हो सकता है किसी सिचुएशन को समझा रहा हो सकता है कि कोई कहानी सुना रहा हो, कुछ नरेशन दे रहा हो। तो बेसिकली पद्म प्रभृति का क्या है, मोनोलॉग है, ध्यान रखना है आपको, शूद्रका द्वारा रिटन दीज थ्री प्लेस, जिसमें से ये पहला मरीचकतिका जो है वो आपको खासा ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट प्ले है ये। नेक्स्ट आएगा भावभूति। भावभूति का फेमस वर्क है महावीर चरित्र। सो एक साइड हमें बुद्ध चरित्र देखने को मिलता है, दूसरी साइड हमें महावीर चरित्र देखने को मिलता है। बुद्ध चरित्र किसने लिखा है? अश्वघोष ने। महावीर चरित्र किसने लिखा है? भावभूति ने, ठीक है। उसके अलावा मालती माधवा एंड उत्तरा मच्छरिता, मालती माधवा क्या है? मालती और माधव दो जो है वो प्रेमी है, इनकी आपस में एक लव स्टोरी है, राइट। उसके अलावा उत्तरा मच्छरिता भी जो है वो एक लव स्टोरी ही है। तो बहुत ज्यादा आपको दिख रहे हैं यहाँ पर लव स्टोरी पर बेस्ड प्लेस बहुत सारे हैं, ठीक है। और हिंदू सोसाइटी और इंडियन सोसाइटी में ही लव जो है वो क्या है, प्रेम। हमारे हम ऐसे देवी देवताओं को पूजते हैं जो मतलब इटर्नल प्रेमी रहे हैं, जो है ना, राधा कृष्ण शिव पार्वती, ठीक है। हमारे जितने भी देव देवता हैं उनकी कंसोर्ट होती हैं और उनके प्रेम को हम पूजते हैं, राइट। और हमारी सोसाइटी में कोई प्रेम करे तो उनको हम कूटते हैं। हिपोक्रेसी देख रहे हैं आप। खैर धीरे धीरे आपको समझ आएगा। आप वैसे अडल्ट हैं, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं UPSC CSE के लिए तो मैं मानकर चल रहा हूं कि मोस्टली आप अडल्ट होंगे, राइट। और आप समझते होंगे कि हमारी सोसाइटी किस तरह काम कर रही है, राइट। या आप धीरे धीरे समझ रहे होंगे अभी। खैर नेक्स्ट आएगा हर्षा। अब हर्षा ने भी प्ले लिखे हैं तीन। अब वैसे तो इल्जाम लगता है कि हर्षा ने नहीं लिखे हैं। आप मुझे बताएंगे कि जो क्रिटिसाइज किया गया है कि हर, ये जो हर्षा के प्लेज हैं ये हर्षा ने नहीं लिखे हैं, हर्षा का ही एक और कोई कोर्टिशियन है उसने हर्षा के लिए लिखे हैं, उसका नाम मुझे कमेंट में बताएंगे वो कोर्टिशियन कौन है, right. He is widely believed, अब यहाँ पर लिखा गया वाइडली बिलीव्ड, माना जाता है वाइडली कि उसने लिखे हैं, ठीक है। टू बी, क्योंकि कुछ सेक्ट, कुछ सेक्शन ऑफ हिस्टोरियंस है वो ये मानते हैं कि हर्षा ने नहीं लिखा है, वो हर्षा के कोटेशन ने लिखे हैं, उसका नाम आप मुझे कमेंट में बताएंगे कौन था वो। To be author of three Sanskrit plays Ratnavali, Nangnand, sorry Naganand और प्रिया दर्शिका। बहुत इंपॉर्टेंट है ये तीन प्लेज किसने लिखे हैं, हर्ष ने, राइट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आएंगे विशाखा दत्त। तो विशाखा दत्त, इनकी डेटिंग भी कंफ्यूजन है, फोर्थ सेंचुरी में रखें इनको, सिक्स सेंचुरी में रखें या सेवन सेंचुरी में रखें, इनकी डेट्स भी जो है वो फिक्स नहीं है। प्लेज लिखे इन्होंने Mudra Rakshasa, narrates the story of Chandragupta Maurya's ascent to throne. Chandragupta Maurya किस तरह शक्ति में आया, मतलब नंदों को हटाकर मौर्य एम्पायर कैसे एस्टेब्लिश हुआ। और दूसरी side Devi Chandraguptam are composed by, बहुत इंपॉर्टेंट है, इन पर हम ऑलरेडी डिस्कस जो है वो कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट आएंगे, तो ये तो है हमारे पास classical play writers, right. Vishakha Dutt, Harsha, Bhavabhuti, Shudraka, Bhasa, उसके अलावा कालिदास और अश्वघोषा, ये कुछ हमारे पास क्लासिकल प्ले राइटर्स हैं, राइट। और इनकी ये रचनाएं हैं। मेक श्योर कि आप इनके नोट्स बनाएं और रिवाइज करें, इन पर सवाल जो है वो घूम फिर कर बन जाता है, फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन बन जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट तरीके की थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस को कहा जाता है नुक्कड़ नाटक। अब हम धीरे धीरे फोक थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस की तरफ बढ़ रहे हैं, जिसमें सबसे पहले हम समझेंगे नुक्कड़ नाटक जो है वो क्या होते हैं, ठीक है। नुक्कड़ नाटक, नुक्कड़ बेसिकली चौराहे को कहा जाता है या सड़क गली को कहा जाता है, तो स्ट्रीट थिएटर है। और नुक्कड़ नाटक Is a form of theatrical performance performed in outdoor public spaces such as shopping centers, car parks, street corners, etc. Nukkad Natak as a means to spread social awareness is very deep in Indian society. तो नुक्कड़ नाटक आज भी कई यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट आपको परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं, वो सोशियो पॉलिटिकल सेटायर करते हुए नजर आएंगे और सोशियो पॉलिटिकल जो कंटेम्प्रेरी सिचुएशंस है उनको, उनका एक क्रिटिक जो है वो रखते हुए नजर आएंगे। और ये ओवर द पीरियड होता रहा है नुक्कड़ नाटक, राइट। अब हम एक एक करके फोक थिएटर्स देखते हैं क्या है। Traditional theatre forms emerged out of creativity of common folk people. जिस तरह हमने म्यूजिक समझा, क्लासिकल म्यूजिक तो फोक म्यूजिक भी, क्लासिकल डांसेस तो फोक डांसेस भी, तो उसी तरह क्लासिकल थिएटर भी तो फोक थिएटर भी। क्लासिकल थिएटर मतलब ये एक प्रॉपर इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश हुआ और उसने प्रॉपर जो है वो समझ रहे नाट्य शास्त्र को फॉलो करते हुए उन्होंने ड्रामा बनाए, उनका एक सिलेबस है, उनका एक गाइडलाइंस है, नाट्य शास्त्र ने गाइडलाइंस दी उनको, इन गाइडलाइंस में रहकर आपको बनाना है, राइट। थिएटर बना मतलब थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस देनी है। लेकिन फोक थिएटर जो लोग आपस में, आम लोग जो बनाते हैं, गांव गांव से जो निकल रहा है, या समझ रहे हैं जो रीजनल एथनो लिंग्विस्टिक हो सकते हैं लोग, उनके ट्रेडिशंस हैं कुछ पुराने, वो वहां पर भी हो सकता है नरेशन से बात शुरू हुई हो और धीरे धीरे थिएट्रिकल परफॉर्मेंस में वो डेवलप हो गई, ठीक है। एक, एक डिफरेंस ये रख सकते हैं। दूसरा ये जो क्लासिकल परफॉर्मेंसेज है इनको पैट्रोनेज मिला, राजा महाराजाओं का फिर अभी इंडियन गवर्नमेंट का पैट्रोनेज है, राइट। जो फोक थिएटर है इनको पैट्रोनेज नहीं रहा, ये गांव वाले लोगों ने, कम्युनिटीज आपस में मिलकर जो है वो हजारों सालों से परफॉर्म करते आए हैं, ठीक है। कुछ हैं जो आपको हजारों साल पुरानी भी नजर आएंगे, ठीक है, बताऊंगा आज, एग्जाम्पल्स दूंगा, राइट। और इनको इतना खासा पैट्रोनेज जो है वो किसी रॉयल क्लास का नहीं देखने को मिलता है। इवेंचुअली धीरे धीरे रॉयल क्लास का एटीन नाइनटीन सेंचुरी में मिलने भी लगा और फिर उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने भी पैट्रोनेज दिया है फोक थिएटर को या एनी अदर फोक आर्ट को। लेकिन हिस्टोरिकली जो है वो फोक लोगों ने, ना, जो गांव के लोग हैं, जो कम्युनिटी है, राइट, उन्होंने over the period generation by generation जो है वो इन्हें जिंदा रखा है, ठीक है। Traditional theatre forms emerged out of creative of common folk of India. These theatre forms are not based on classical और ग्रामेटिकल रूल्स, राइट। जो नाट्य शास्त्र है उस तरह की किताबों पर बेस्ड नहीं है ये। दीज आर, क्योंकि नाट्य शास्त्र लिखी गई है संस्कृत में, और जो मैक्सिमम आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं वो द्रविडियन लैंग्वेजेस में डेवलप होने वाला थिएटर है, राइट। मैं आपको आप, अ, सॉरी, मैं आपको मलयालम, उसके अलावा तेलुगु, तमिल, कन्नड़ थिएटर जो है वो दिखाऊंगा, राइट।
There are religious festivals, fairs, gathering, rituals, etc. almost throughout the year in different regions of India. Traditional theatre forms are present during these occasions. So जो समझ रहे हैं रिलीजियस जो, क्योंकि ये जितना भी ट्रेडिशन थिएटर होगा ये मोस्टली इनकी थीम जो है वो डिवाइन होगी, और जितने भी इस तरह के इवेंट होते हैं, ठीक है, रिलीजियस इवेंट होते हैं, वहाँ पर इनको परफॉर्म किया गया, किया जाएगा, right. They reflect the common man's social attitudes and perception. Classical performances में आपको थोड़ा सा, क्लासिकल परफॉर्मेंस आपको थोड़ी सी रिफाइंड नजर आएँगी, उसमें आपको कॉमन मैन का परसेप्शन नहीं नजर आएगा, ठीक है, वो थोड़ा सा ज्यादा उसमें लोक धर्मी नहीं, लेकिन वो नाट्य धर्मी ज्यादा है, एज द नेम सजेस्ट ना, this is a folk performance, right, तो ये लोक धर्मी ज्यादा आएगी, बट स्टिल इसमें भी कुछ आपको नाट्य धर्मी परफॉर्मेंसेज नजर आ जाएँगी, ठीक है। आगे बताऊँगा मैं कौन कौन सी नाट्य धर्मी परफॉर्मेंसेज हैं फोक थिएटर में भी। In this social portrayal, there is also individual's role which is given due importance. Artist, dancer and singer produce plays based on local heroes, their popularity and traditional love stories. Themes क्या है? Local hero, ठीक है। क्लासिकल की थीम क्या है? जो लिटरेरी वर्क है, जो इंडियन क्लासिकल लिटरेरी वर्क है, जो पुराण है, जो एपिक्स हैं, राइट, यानी कि महाभारत के किरदार, रामायण के किरदार, ठीक है, पुराणों के किरदार, जातका स्टोरीज में से किरदार, वहाँ से निकल कर आ रहे हैं उनके, राइट। और जो पुराने राजा महाराजा रहे हैं, है ना, मौर्य, उसके अलावा क्या बोलते हैं, गुप्तास, राइट। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, क्योंकि ये फोक थिएटर है, ये लोकल हीरोज। मान लीजिए कोई एक गाँव, कोई एक गाँव की पर्टिकुलर कम्युनिटी अगर कोई थिएटर परफॉर्म करती है, तो हो सकता है कि वो आप, उनका ही कोई पूर्वज रहा हो, उसी को ही कैरेक्टर बनाकर वो परफॉर्म कर रहे हैं, या उन्हीं के ही लोकल देवी देवताओं की प्रेज में वो ये थिएटर प्ले कर रहे हैं, right. Folk theatre forms are found in different parts of India and some of them given below. देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहला केरला, मलयालम का देख लेते हैं। मलयालम में सबसे पहले है कूड़ियट्टम। अब कूड़ियट्टम जो है वो बेसिकली इसका मतलब क्या है कि दो वर्ड को जोड़कर बनाया गया है, ठीक है। इसमें कुत्थु और अट्टा दो जोड़कर बने। कुत्थु क्या है? कुत्थु भी थिएट्रिकल परफॉर्मेंस ही है और अट्टा भी ड्रामेटिकल परफॉर्मेंस को ही कहते हैं, ठीक है। It is considered to be older than 2000 years. तो संगम, ठीक है, संगम लिटरेचर एरा का जो है ये परफॉर्मेंस है, ठीक है, वहाँ से चली आ रही है कूड़ियट्टम। और कूड़ियट्टम मैंने आपको बताया था, कुत्थु, कुट्टू या कुत्थु, ये सारी जो परफॉर्मेंसेज हैं इसमें से डेवलप होती हुई कथकली जो है वो मतलब हमें रिफाइंड फॉर्म कथकली के रूप में देखने को मिलती है केरला से, राइट, डांस परफॉर्मेंस कथकली, है ना। And is known to be the oldest theatre form in India and the world. It was traditionally a part of temple rituals, यानी कि थीम क्या है इसकी, मोस्टली डिवाइन थीम है।
It originated in Kerala and based on Sanskrit theatre tradition. Sanskrit theatre traditions यानी कि ये, ये नाट्य शास्त्र को फॉलो करता है। इसमें आपको नाट्य धर्मी जो है वो एलिमेंट देखने को मिलेंगे, ठीक है। कैसे, ये है देखिए कूडियट्टम के जो ये मास्क हैं, ये जो ड्रेसेस हैं, ठीक है, यही कूडियट्टम की मास्क और ड्रेसेस जो है वो आपको कथकली में भी देखने को मिलेंगी। सो कथकली में बेसिकली ये मास्क, ये ड्रेसेस कूडियट्टम से ही लिया गया है, राइट। इन कूडियट्टम द चक्रिया, ये चक्रिया हैं जो डांस करते हैं या जो परफॉर्म करते हैं, right. Are the actors and Nangiar, Nangiar कौन होते हैं, जो पीछे म्यूजिशियंस बैठे हैं, right. Recite shlokas and play female characters and विदूषक कौन होता है, ये है, क्या नाम है इनका, नांगियार। और विदूषक होता है जो फूल या क्लाउन की तरह एक्ट करते हैं, ठीक है, इसको विदूषक कहा जाता है। Is a royal clown who humorously narrates the theme of the text. तो ये ह्यूमर का एलिमेंट है, ये मेन कैरेक्टर है और ये जो है वो फीमेल कैरेक्टर है जो श्लोक बोलती है बीच में, ठीक है। This is Koodiyattam. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आएगा आपका मुदियेत्तु। अब मुदियेत्तु भी जो है वो कहां से निकलता है आपका, केरला वाले रीजन से ही। और मुदियेत्तु का भी हाथ आपको नजर आ जाएगा कथकली के डेवलपमेंट में। It is celebrated in month of Vrishchikam, that is November and December, ठीक है, वृश्चिक से निकला है ये वृश्चिकम। It is usually performed, zodiac sign की बात करी मैंने, performed only in the Kali temple of Kerala. So Mudiyettu क्या है बेसिकली, भद्रकाली माता किस तरह जो है वो दारिका नाम के असुर का वध करती हैं, इस स्टोरी को डिपिक्ट किया जाता है प्ले के फॉर्म में, right. It depicts the triumph of goddess Bhadrakali over asura Darika, बहुत इंपॉर्टेंट है। It was included in UNESCO's representative list of intangible cultural heritage of humanity. आखिरी में एक सेशन लूंगा यूनेस्को के बारे में कि यूनेस्को ने किस किस को क्या क्या अलग अलग लिस्ट है यूनेस्को की, ठीक है। तो ये इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज क्या है जिसमें छेड़छाड़ नहीं की जा सकती, इसको एज इट इज जो है वो जिंदा रखा जाए, ठीक है। 2010 में इसको ऐड किया गया किसको, मुडियेट्टू को, right. This is Mudiyettu performance. ये जो है वो भद्रकाली बनी है और ये राक्षस का जो है वो वध किया जा रहा है, राइट। नेक्स्ट आएगा आपका कृष्ण नटम। अब मैंने आपको भर कथकली में बताया था कृष्ण नटम, राम नटम, राइट। सो कृष्ण और राम से रिलेटेड जो है वो डांस परफॉर्मेंसेज नहीं थी, वो थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेज थी, उससे वो डांस परफॉर्मेंस डेवलप हुई है, ठीक है। लेकिन ये थिएटर डांस की तरह भी किया जाता है क्योंकि इस थिएटर में मतलब जब एक्टिंग चल रही होती है उसके साथ थोड़ा थोड़ा डांस परफॉर्मेंस भी चल रहा होता है, राइट। इट केम, सो यहाँ पर नटम है, ये नाट्य है, ना ही नृत्य ना ही नृत्यम, दिस इज नाट्य। नाट्य क्या है, theatrical performance, right. It came into existence in seven century. याद है ना आपको, नाट्य, नृत्य और नृत्य तीनों अलग अलग चीजें होती हैं, right. Seventeen century under the patronage of king Manavada of Calicut.
कैलिकट यानी काजीकोडे, काजीकोडी के जमोरिन शासक हैं ये किंग मानवड़ा। अब जमोरिन शब्द के बारे में आपको मैं थोड़ा बता दूँ, जमोरिन जो वर्ड है ना, ये समूरी से निकला। क्यों? क्योंकि अरबी और फारसी काजीकोडे के शासकों को समूरी कहा करते थे, ठीक है। और इसका और आप पुराना वर्ड ढूंढेंगे या वहाँ के नेटिव लोग जो हैं वो समुथरी वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली समुद्र के नजदीक रहने वाले लोगों से वर्ड डेवलप हुआ है समुथरी, जिसको समूरी कह दिया अरबियों ने और जमोरिन कह दिया अंग्रेजों ने, ठीक है। और वहाँ से आज भी हमें ये जमोरिन के नाम से याद है, मतलब काजीकोडे के समुथरी शासक हैं ये, राइट, हिंदू शासक हैं। उन्होंने रिवाइव किया कृष्ण नटम को। तो बेसिकली ये भी एक मतलब थिएट्रिकल डांस परफॉर्मेंस ही है, बेसिकली थिएटर एलिमेंट इसमें ज्यादा है। Is a cycle of eight plays, आठ प्लेज किए जाते हैं, performed for eight consecutive days, depicting the story of Lord Krishna. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको। This is, this is how. और इसमें आप देख रहे हैं साफ साफ कृष्ण नटम की ड्रेसेस जो हैं वो उठाकर कथकली में इस्तेमाल की गई। यहाँ पर आपको कुडियट्टम के फेस मास्क भी देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, लेकिन ड्रेसेस जो हैं वो ये जो क्या बोलते हैं आपको <laughs> इनके जो ऐसे, अ, क्या बोलते हैं फूले हुए जो घाघरे हैं, ये एलिमेंट हमें कहाँ देखने को मिलेगा? कथकली में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये, ध्यान रखिए, राइट। तो मैंने आपको बोला था ना सीरीज की तरह देखते रहिए इन सारे सारे सेशंस को, क्योंकि ये कहानियाँ जुड़ती चली जाएँगी। अब आपको कथकली को समझने में दिक्कत नहीं होगी। अब आपको कथकली के साथ कृष्ण नटम, कुडियट्टम इन वर्ड्स को जोड़ने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि आपको पता चलेगा कि कृष्ण नटम, कुडियट्टम जो है वो क्या थे, ये पहले प्लेज मतलब थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस थी, उसमें से कथकली डेवलप हुआ है as a dance performance, right. Next आएगा Theyyam. It, it involves dance, mime and music. It exalts the belief of ancient and tribal, and it is characterized by colorful costume and awe-inspiring headgear, right? Theyyam जो है, this is a Theyyam performance. Theyyam में ये रेड गॉड को जो है वो डिपिक्ट किया गया, राइट। उसके अलावा this is a Theyyam performance. देख रहे हैं आप मास्क और मुकुट कितने जबरदस्त हैं। ये, अ, केरला, नॉर्दर्न केरला और सदर्न कर्नाटका वाले रीजन, रीजन में एक पर्टिकुलर जाति है ब्राह्मणों की, वो परफॉर्म करते हैं, जिनको ब्राह्मण मतलब जो वर्ण है उसमें नीचे के तबके का माना जाता है, वो ये परफॉर्म करती हैं, ठीक है। खैर इतना डीप में नहीं समझना आपको, केवल नाम ध्यान रखना है कि Theyyam is a आ, क्या बोलते हैं, it's a theatrical performance. Next आएगा आपके पास चकियार कुत्थु या Kuttu, is a kind of highly refined monologue. Chakyar, Chakyar क्या होता है, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था। देखिए चकियार और नंग्यार कहाँ गए, ये रे। चकियार कौन है, जो एक्टर है, ठीक है। तो चकियार कुत्थु क्या करेगा, चकियार जो है वो एक ड्रामा कर रहा है, अकेला मोनोलोग है, अकेला व्यक्ति जो है वो पूरा ड्रामा परफॉर्मेंस देता है, right. The performer is in, in this theatre form narrates episodes from Hindu epics Ramayana and Mahabharata and stories from Purana. तो एक व्यक्ति जो है वो अपनी परफॉर्मेंस के जरिए पूरी स्टोरी को एक्सप्लेन करता है, चकियार, चकियार कुत्थु, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आएगा आपका आंध्र प्रदेश में देखते हैं। तो अभी हमने मलयालम में देखा, ठीक है, अब हम आंध्र प्रदेश में चलते हैं, थोड़ा तेलुगु एलिमेंट देखते हैं। तेलुगु में कौन है, Veedhi Natakam. It is known by the name of Bayalata in the Rayalaseema area and Vidhi Bhagavatam throughout Andhra. तो रायल आंध्र, आंध्र प्रदेश रीजन में रायलसीमा में बायलता के नाम से और अदरवाइज किस नाम से, विधि भाव, भगवतम के नाम से जाना जाता है। It had its origin in sixteen century and seventeen century. It was an improvement over earlier. तो ये कहाँ से डेवलप हुआ है, आंध्र प्रदेश कर्नाटका वाले रीजन में ट्वेल्थ सेंचुरी से एक, एक तरह की थिएट्रिकल डांस परफॉर्मेंस जो है वो चल रही है, ठीक है, उनको कहा जाता है यक्षगान। तो यक्षगान में से ही विधि नाटकम डेवलप हुआ है, right. Performing forms the Yakshagana and Kalpam. Kalpam और यक्षगान, आप मुझे बताएँगे ये कल्पम जो है वो किस आर्टिस्ट की रचना से निकलती है, उस आर्टिस्ट का नाम क्या है, उस आर्टिस्ट के गुरु का नाम क्या है। मैंने आपको पिछले सेशन में समझाया था, डांसेस वाले सेशन में, याद कीजिए। एक आर्टिस्ट बताया था, मैंने बताया था कि इसका ये गुरु है, इसकी ये रचनाएँ हैं, राइट, आंध्र वाले रीजन में। उन, उस गुरु का नाम भी बताएँगे, आर्टिस्ट का नाम बताएँगे, उसकी रचना का नाम भी बताएँगे, उसमें से निकल कर आता है ये कल्पम, ठीक है। यक्षगान को ही उन्होंने आगे डेवलप किया है। Better theatre quality was demanded when narrative dramatic Yakshagana went into open out of the precepts of temples, right? So this is how Veedhi Natakam is performed. मैंने आपको बताया था ना, परफॉर्मर होता है। अभी तो यहाँ पर उन्होंने फेस पेंट नहीं कर रखा। अच्छा, ये है बुर कथा या हरि कथा, ठीक है। बुर कथा और हरि कथा के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था। ऐसे परफॉर्मर जो है वो गांव-गांव जाकर परफॉर्म करते हैं स्ट्रीट्स पर, जिसमें पेंट भी करा होता है उन्होंने अपने, अपने फेस को। जैसे कि मान लीजिए अगर राम की कहानी को वो डिपिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो एक व्यक्ति अपने फेस को नीला पेंट कर कर पहुँच जाएगा, ठीक है। दिस इज बुर कथा या Hari Katha. Hari Katha is a story telling play performed in villages of Andhra Pradesh and Telangana. The word Burra means tambourine, ये तंबूरे के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है।
A musical string instrument and katha mean story. So तंबूरे पर बजाकर जो है वो स्टोरी सुनाई जाती है। आप मुझे इस इंस्ट्रूमेंट का नाम बताएंगे, इस इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या था? मैंने म्यूजिक वाले पार्ट में भी और डांस वाले पार्ट में भी इस म्यूजिक, इस इंस्ट्रूमेंट का जिक्र किया था, ठीक है। ये है एक प्रकर्षण, लेकिन कहा क्या जाता है इसे? It includes, includes prayer, solo drama, dance, songs, poems and jokes. Stage पर भी परफॉर्म किया जाता है। उसके अलावा लोग गली गली जाकर जो है वो मतलब गांव-गांव जाकर इस तरह परफॉर्म भी करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आएगा आपका Pagati Veshalu. It is popular theatre from Telangana and the Krishna district of Andhra Pradesh. It has evolved over the years as a deviation from mainstream folk theatrical performance. In this theatre form, artists enact different characters by donning a, uh, donning a costume and assuming another's role. This is Pagati Veshalu. So basically क्या है, सड़क सड़क जाकर भी यक्षगान से ही डेवलप हुआ है ये भी, ठीक है। गांव-गांव जाकर कैरेक्टर्स जो हैं वो कॉस्ट्यूम्स बदल बदल कर, ठीक है। स्टेज पर भी होता है, एक कैरेक्टर आता है वो सामने आकर परफॉर्मेंस देके जाता है, फिर वो बैक स्टेज जाएगा, कॉस्ट्यूम बदल के फिर आएगा। ऐसा नहीं है कि अलग अलग जो है वो आर्टिस्ट हैं अलग अलग कैरेक्टर के लिए। हो सकता है कि दो या तीन आर्टिस्ट हों, वो सारे कैरेक्टर्स प्ले कर रहे हों कॉस्ट्यूम बदल बदल के, ठीक है। This is Pagati Veshalu. यहां पर आपको ध्यान क्या रखना है, मैंने बोला ना फैक्ट्स हैं ये, ठीक है। सो टर्म ध्यान रखनी है, रीजन ध्यान रखना है और फीचर ध्यान रखना है। कुछ बेसिक, कुछ बे, कुछ बेसिक फीचर्स को ध्यान रखना है। अदरवाइज टर्म और रीजन ज्यादा इंपॉर्टेंस है, टर्म और रीजन। यही मैंने आपको मार्शल आर्ट्स में ही बोला था, यही डांस परफॉर्मेंसेज में भी, खासकर क्लासिकल डांस परफॉर्मेंस के बारे में तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पता होने चाहिए, लेकिन फोक वाले के लिए, फोक डांसेज में, फोक म्यूजिक में, मार्शल आर्ट्स में और अभी फोक थिएटर में भी यही कहना चाहूंगा मैं आपको, टर्म ध्यान रखनी है आपको, रीजन ध्यान रखना है आपको, और कुछ फीचर अगर आपसे याद हो जाए तो कुछ डिस्टिंक्टिव फीचर अगर आपको ध्यान रह जाए, अदरवाइज टर्म और रीजन ध्यान रखना है, राइट। कि पगति विशालू क्या है, इट्स अ ड्रामा या theatrical performance performed in Andhra Pradesh and Telangana, right. Andhra Pradesh के कृष्णा डिस्ट्रिक्ट और अदरवाइज तेलंगाना में परफॉर्म किया जाता है। नेक्स्ट आएगा कर्नाटका पे आ जाते हैं, अब कन्नड़ में आ जाते हैं। तो मैंने आपको बोला ना, आंध्र और कन्नड़ वाले रीजन में यक्षगान किया जाता है, दोनों ही जगह, दोनों ही साइड। तो कर्नाटका में यक्षगान एक थिएट्रिकल परफॉर्मेंस हो गई। It is mainly formed in Tulu Nadu. Tulu Nadu, Tuluva speaking, ये, ये क्या है, एथनो लिंग्विस्टिक ग्रुप है, तुलुवा भाषा ये बोलते हैं, उनका तुलु नाडु है, नाडु समझते हैं ना, district, right. So Tulu Nadu and some parts of Malenadu regions of Karnataka and Kerala. It is based on mythological stories and Purans. The most popular episodes are from Mahabharata and Ramayana. It combines dance, music, dialogue, costume, makeup. So Karnataka का यक्षगान और रीजन और खास तौर पे क्या है, तुलुनाडु वाले रीजन में परफॉर्म किया जाता है क्या, यक्षगान। ठीक है, थीम क्या है, डिवाइन, कहां से, महाभारत और रामायण से निकलती है। ठीक है, ये है यक्षगान, राइट। देख रहे हैं आप फेस मास्क और उसके अलावा हेड गियर्स और ये कॉस्ट्यूम्स एंड ड्रेसेस। नेक्स्ट आएगा बायलता। अब Bayalata is another word for Yakshagana, ठीक है। It is a form of Yakshagana found in Karnataka. It features stories from Indian epics and Purans rendered as dance and drama. It also marks the end of harvest session. So Bayalata is again Karnataka वाले रीजन में क्या है, यक्षगान के लिए एक अलग सा ही वर्ड है। नेक्स्ट आएगा आपके पास तला मडेल या ताल मडेल, ठीक है। ताल मडेल क्या है, बेसिकली ड्रम की बीट्स यानी कि परकशन की बीट्स पर जो है वो परफॉर्मेंस की जाती है, जिसमें ज्यादा इंपॉर्टेंस ताल पर होती है, right. It is an ancient form of dance, dance practised in southern India in coastal Karnataka and Kerala, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है लेकिन ताल के ऊपर, ताल के आधार पर, समझ रहे हैं, ये नहीं कि ज्यादा म्यूजिक पर, ज्यादा राग पर जो है वो या अन्य इंस्ट्रूमेंट पर ज्यादा एम्फेसिस ना होकर परकशन की द्वारा प्रोड्यूस जो ताल है, राइट, जो ताल है उस पर बेस्ड ये डांस परफॉर्मेंस या, अ, क्या बोलते हैं थिएट्रिकल रिसाइटेशन है। The art form is popular in Uttar Kannada, Dakshina Kannada, Udupi, Shimoga district of Karnataka, उसके अलावा कसरगोड डिस्ट्रिक्ट ऑफ केरला। तो अगर आप इन राज्यों के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो, तो ये आपके लिए खासा इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन UPSC के लिए आपको ध्यान रखना है टर्म और रीजन कर्नाटका में, और इसका मतलब क्या है, राइट, कि ताला मदेल क्या है, एक, एक थिएट्रिकल रिसाइटेशन है, right. Next point, it is derived from Yakshagana, a classical dance और म्यूजिकल फॉर्म। कहां से निकला है ये भी, यक्षगान से भी। बायलता भी कहां से निकला है, यक्षगान से निकला है, ठीक है। उसके अलावा पगति विशालु कह लीजिए, राइट, और बुरकथा, ये सब विधि नाटकम, ये सारे लगभग सारे ये यक्षगान से ही निकले हैं, ठीक है। क्योंकि ट्वेल्थ सेंचुरी में इस रीजन में, ट्वेल्थ सेंचुरी और उसके आसपास इस रीजन में सबसे पॉपुलर जो म्यूजिक थिएट्रिकल या डांस परफॉर्मेंस थी वो यक्षगान ही थी। उसी में से ही ओवर द पीरियड अलग-अलग रीजन में अलग-अलग ये परफॉर्मेंसेस डेवलप हो गई हैं, ठीक है, आंध्र कर्नाटका में। नेक्स्ट आएगा आपके पास भूत कोला, ठीक है, ये भूता कोला या भूत कोला, तो Bhoot Kola is the name suggest, ठीक है, यहां पर आपको थोड़ा सा डार्क स्पिरिट वाला एलिमेंट नजर आएंगे। Bhoot Kola is an annual ritual performance where local spirits और deities are impersonated and worshipped. Local spirits का रूप जो है वो धार कर लोग परफॉर्मेंस करते हैं, ठीक है।
Similar to Theyyam of Kerala, जिस तरह थेयम में भी देवी देवता जैसे मास्क पहनते हैं ना वो, ठीक है, वो समझ रहे हैं, वो जो रेड गॉड बना होता है वो ऐसे दांत निकले होते हैं वहाँ ऐसे साइड में, ठीक है, तो वैसा ही है, क्योंकि वो जो दांत, दांत निकले होते हैं ना वो शूकर होता है, ठीक है, एक तरह का बोअर, एक तरह का सुअर जिसके दांत जो है वो इस तरह बाहर निकले होते हैं, ठीक है। यहाँ पर इमेज दिखाता हूँ, देखिए इस तरह जो है वो दांत बाहर निकले हुए हैं। वहाँ पर भी हमने देखा था ना थेयम में जो आर्टिस्ट ने मास्क पहना हुआ था उसके भी ऐसे दांत बाहर निकले हुए थे। तो ये भी आर्टिस्ट का हेड गियर है, ये इनका एक देवता है जिस देवता का सर जो है वो सुअर के सर जैसा और जंगली सुअर के सर जैसा है, जिसके ऐसे दांत निकले होते हैं। और ये आर्टिस्ट जो है वो डांस परफॉर्मेंस के समय इस मुकुट को पहनता है ऊपर, right. It is practice, so basically local spirit और डाइटीज का इम्पर्सिनेशन किया जाता है यहाँ पर, ये इसका फीचर है। रीजन क्या है? रीजन चल रहा है हमारा कर्नाटका, ठीक है, ये सारी कर्नाटका की परफॉर्मेंसेज है, right. It is practised by Tulu speaking, again ये तुलु स्पीकिंग लोग जो तुलुवा रीजन के हैं, तुलु भाषा का बोलते हैं, ठीक है, तुलु भाषा जो बोलते हैं, स्पीकिंग कम्युनिटी इन दक्षिण Kannada district in Karnataka and in Kasaragod Tuluk taluk in Kerala, collectively referred as Tulunadu. इसको तुलुनाडु कहा जाता है। कुछ हिस्सा केरला में, कुछ हिस्सा कर्नाटका में। कलेक्टिवली तुलुनाडु इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ के लोग तुलुवा भाषा को या तुलु भाषा को बोलते हैं, ये तुलुवा लोग कहा जाता है इन्हें, ठीक है। ये हेड गियर है, सर पर पहना जाता है, इस तरह मुकुट पहना जाता है, देखिए ये चांदी के मुकुट बने हुए हैं, राइट। नेक्स्ट आएगा आपका Krishna Parijatha. Immensely Krishna Parijatha is the name suggest, आप जान ही सकते हैं कि कृष्ण लीलाओं से जुड़ी हुई जो है वो स्टोरीज प्ले के रूप में डिपिक्ट की जाती होंगी, right. Immensely popular in Karnataka, this folk drama narrates the story of Lord Krishna, Rukmani and Satyabhama, right. Lord Krishna, Rukmani and Satyabhama के परफॉर्मेंस क्या है ये Krishna Parijatha. It is considered that Krishna Parijatha is a blend of themes of dance, drama, Yakshagana and Bayalata, right. So वही यक्षगान से ही धीरे धीरे डेवलप हुई है ये, राइट। नेक्स्ट आएगी आपकी वीरगेस। वीरगेस नाम से पता चल रहा है रस जो है वो वीर है, तो इसमें बहुत ज्यादा जो है वो, अ, मार्शल परफॉर्मेंसेस, जंप्स, ठीक है, बहुत जर्की परफॉर्मेंस हो रहती होगी, बहुत तेजी से परफॉर्म किया जाता होगा, right. It is popular theatre from form prevalent in state of Karnataka. It is vigorous dance based on Hindu mythology and involves very intense energy sapping dance movement, right? समझ रहे हैं, बहुत तेजी से जो फीट मूवमेंट है बहुत तेज होगा, बहुत तेज हाथ चलाए, हो सकता है हथियार वेपन्स का इस्तेमाल कर रहे हो, तो मार्शल एलिमेंट यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। It is done, it is one of the dances demonstrated in the दसार sorry Dussehra procession held in Mysore. Mysore में जो दशहरा के दिन, यानी कि रामायण से जुड़ी हुई जो कहानी है उसको बहुत मार्शल एलिमेंट्स का इस्तेमाल करते, समझ रहे हैं, हथियारों का, तीर तलवारों का इस्तेमाल करते हुए जो है वो डिपिक्ट किया जाता होगा इस ड्रामा को, right. It is perform mainly in the Hindu months of Shravan and Kartika during festivals. इस तरह देखिए ये लड़कियाँ जो हैं वो वेपन्स, ढाल तलवार ले रखी है इन्होंने और घुंघरू पहने हुए हैं, बहुत तेजी से परफॉर्म, मतलब समझ रहे हैं, अब ये ऐसी मूवमेंट्स करेंगे ऐसा लगेगा जैसे कि ये लड़ रही हैं आपस में, ठीक है। This is Veeragase. आगे बढ़ते हैं, तमिलनाडु की परफॉर्मेंस देखते हैं। तमिलनाडु में Therukoothu. Therukoothu is derive from two Tamil words. Theru का मतलब होता है स्ट्रीट और कुत्थु का मतलब होता है थिएटर। तो बेसिकली क्या है, ये नुक्कड़ नाटक है, है ना, स्ट्रीट में करे जाने वाली जो परफॉर्मेंस है। It is actually dance theatre form performed on the streets in front of holy places. It mainly focuses on character of Draupadi of epic of Mahabharata and the plays are performed on stories of Ramayana and Mariam festivals, right? So Mariam festivals में उसके अलावा थीम क्या है, रामायण महाभारत है, डिवाइन थीम है, थेरुकुत्थु स्ट्रीट परफॉर्मेंस है तमिलनाडु से, राइट। This is Therukoothu. देख रहे हैं आप, इसमें आपको वही फेस मेकअप दिख रहा है। तो तमिलनाडु और मलयालम यानी केरला की परफॉर्मेंसेज में कुछ सिमिलैरिटीज आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। This is Therukoothu, right. Next आएगा जम्मू कश्मीर की परफॉर्मेंस देखते हैं। अब हम थोड़ा सा दक्षिण भारत से उत्तर भारत की तरफ मूव करते हैं और कुछ उत्तर भारत के राज्यों की परफॉर्मेंसेस देखते हैं। ये है भांड पैंथर, ठीक है, प्रेवलेंट इन, अब भांड शब्द जो है वो वैसे तो एक डेरोगेटरी शब्द की तरह इस्तेमाल भी किया जाता है, अदरवाइज इसका मतलब होता है, जनरल मतलब क्या है इसका, एंटरटेनर। ऐसा व्यक्ति जो एंटरटेनर है उसको भांड कहा जा सकता है, ठीक है। Prevalent in Kashmir, it is a unique combination of dance, music and acting. So again एक ड्रामेटिकल थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है, डांस, म्यूजिक और एक्टिंग तीनों का इस्तेमाल किया जा रहा है। It is based on mythological stories but is also includes contemporary and social style. So present times में क्या हो गया है, ये कंटेम्प्रेरी सिचुएशन जो चल रही है कश्मीर में उसको डिपिक्ट किया जाएगा, ठीक है। Satire, wit and parody are used for including laughter and music is provided with surnai, nagada and dhol, right. So इस तरह परफॉर्म किया जाता है। देखिए लोग जो हैं वो गांव वाले देखने आए हैं और ये जो है वो भांड पत्थर परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। सुरनाई का इस्तेमाल किया जा रहा है, नगाड़े बजाए जाते हैं और परफॉर्म किया जा रहा है। मतलब जो भी चल रही है उस समय सिचुएशन, हो सकता है किसी फेस्टिवल को एक्सप्लेन किया जा रहा हो, कोई माइथोलॉजिकल स्टोरीज बताई जा रही हो, right. The actors of Bhand Patthar mainly belong to farming community and thus the impact of their way of living and ideals are discernible in this theatre form. So कहाँ से जो पीजेंट्री लाइफस्टाइल है वो हमें देखने को मिलता है इस थिएट्रिकल परफॉर्मेंस में, because most of, most of these performers belong to Farmer class, right. Next आएंगे भांड जशन। It is characterized as Kashmir folk theatre style, having a combination of play and dance in a satirical way. It is performed by a group of 10 to 15 artists in their traditional style. So Kashmiri traditional style में, सो भांड जशन और भांड पत्थर आपको ध्यान रखना है, दोनों ही कश्मीरी क्या है, जम्मू कश्मीर से बिलोंग करने वाले, अ, मतलब जम्मू कश्मीर में परफॉर्म किए जाने वाली जो है क्या है, थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है, राइट। आगे बढ़ते हैं गुजरात। गुजरात में आएगी भवाई। भावाई, तो भावाई मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था, गुजरात और राजस्थान में डांस परफॉर्मेंस है। वैसे तो मेनली मेल परफॉर्म करते हैं, लेकिन फीमेल्स भी करते हैं। मु-, अपने सर पर जो है वो कई सारे मटके बैलेंस करती हैं female. This theatre from Gujarat is also practised in southern Rajasthan. The centre of this form are Kutch and Kathiawar. It is performed during Navratri and it is performed only by males. The women are only spectators. तो रीजन ध्यान रखना है, गुजरात में भी कठियावाड़ और कच्छ वाले रीजन में, यानी southern Rajasthan and northern Gujarat में ये परफॉर्म किया जा रहा है। मेल्स परफॉर्म करते हैं मेनली और फीमेल स्पेक्टेट करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आएगा राजस्थान में, तो राजस्थान में ख्याल। अब ख्याल जो है वो डांस परफॉर्मेंस भी थी और ड्रामा परफॉर्मेंस भी, थिएट्रिकल परफॉर्मेंस भी है, तो दोनों ही एलिमेंट है इसमें, ठीक है। It is perform by Bhavai tribe of Rajasthan. It is folk play which involves dance and drama depicting humorous and comic characters, influenced by Parsi theatre. बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, ख्याल इज इन्फ्लुएंस्ड बाय पारसी या फारसी, पर्शियन थिएटर से इन्फ्लुएंस है, राइट। नेक्स्ट आएगा मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में माच, traditional theatre from Madhya Pradesh, theatre form songs are given prominence in between dialogues. Feature क्या है, डायलॉग्स के बीच में गाने बजते हैं, डायलॉग्स के बीच में म्यूजिक बजता है, right. This is feature of Maach, that is a theatrical performance from Madhya Pradesh. Next Chhattisgarh की तो पांडववाणी, तो पांडववाणी मैंने म्यूजिक में भी ऐड किया था, पांडववाणी डांसेस में भी ऐड हुआ, पांडववाणी थिएटर में। तो ये कैसी परफॉर्मेंस है, इसमें तीनों एलिमेंट होते हैं, म्यूजिक भी, डांस भी और थिएटर भी, राइट, ड्रामा भी या एक्टिंग भी। This folk theatre forms is popular in central Indian state of Chhattisgarh and is neighboring areas of Madhya Pradesh, Odisha and Andhra Pradesh. It is generally has a lead singer, narrator and two accompanying musicians. Bhima, the second son of Pandava in epic Mahabharata, is the hero of story in this style, right? So Pandavani में वैसे तो नेम सजेस्ट कर रहा है कि पांडवों की स्टोरी है, पांडवों में भी खास तौर पर भीम के ऊपर जो है ये स्टोरी बेस्ड होती है, ठीक है। नेक्स्ट आएगा महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र में होते हैं तमाशे और पवाड़े, ठीक है। सुना ही होगा, सुना ही होगा आपने कि क्या हो रहा है यहाँ पर, तमाशा चल रहा है, है ना, तो वो यही है, tamasha is a street theatrical performance, right, excuse me.
This traditional folk theatre from Maharashtra flourished in the courts of Maratha rulers of 18th and 19th centuries, evolved from the folk forms of Gondhal, Jagran and Kirtan. So basically divine element जो है वो तमाशा के पुराने पुराने सोर्सेज में जाएंगे तो डिवाइन एलिमेंट है, लेकिन धीरे धीरे अन्य कई रस जो है वो इसमें जुड़ गए और मराठा रूलर्स के कोर्ट्स में जो है परफॉर्म किया जा रहा था ये। Female actress is chief exponent of dance movement in Tamasha and is known as Murki. Murki जो है वो फीमेल एक्ट्रेस को कहा जाता है जो डांस परफॉर्मेंस भी करती है और एक्टिंग भी करती है, ठीक है। This is Tamasha, right? This is Murki, female actress. Next होगा Powada. Popular in Maharashtra, Powadas have their roots in the Tamasha and are ballads about Maratha historical icons, especially Chhatrapati Shivaji. खासतौर पे पोवाड़ों को ज्यादा जो है वो पॉपुलर किया किसने? बाल गंगाधर तिलक साहब ने, ठीक है। छत्रपति शिवाजी या अन्य जो मराठा जो है वो, अ, मतलब रूलर्स या मराठा चैंपियंस जो रहे हैं उनकी वेलर की स्टोरीज जो है वो इसमें डिपिक्ट की जाती हैं, right. The narratives are generally blend of music and dance to celebrate the valour of historical figures. ध्यान रखना आपको पोवाड़ा महाराष्ट्र, राइट, और फीचर क्या है? वेलर ऑफ मराठा, अ, क्या बोलते हैं, हिस्टोरिकल फिगर्स, राइट। नेक्स्ट आएगा आपका गोवा। गोवा से है आपका दशावतार। एज द नेम सजेस्ट आप देख ही सकते हैं विष्णु के 10 अवतारों पर बेस्ड ये थिएटर रहेगा। In this theatre form of Konkan and Goa regions, in this theatre form the performance personify the 10 incarnations of Lord Vishnu. Dashavatar performers wear mask of wood and papier mache, right? So mask पहनकर परफॉर्म किया जाता है, तो एज द नेम सजेस्ट आपको क्या ध्यान रखना है बस इस टर्म का मतलब क्या है। सो दशावतार क्या है, एक, एक थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है, गोवा कोंकण वाले रीजन से परफॉर्म किया जाता है और इसका फीचर क्या है, विष्णु के 10 अवतारों को डिपिक्ट किया जाता है इसमें। नेक्स्ट आएगा हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में मैंने आपको डांस परफॉर्मेंस में भी करियाला का जिक्र किया था और अब थिएटर में भी, क्योंकि वो भी एक, एक मतलब एक क्या बोलते हैं डांस ड्रामा परफॉर्मेंस है, राइट। दिस इज, और ये क्या है, करियाला में जितनी भी कंटेम्प्रेरी में सिचुएशन चल रही है उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की जाती है। This is popular folk theatre from Himachal Pradesh, particularly in district of Shimla, Solan and Sirmaur. It is an open air theatre and is generally staged during village fair and on some festival occasions. It based mostly on social satire, right? So जो भी हिमाचल में उस समय सोशल सिचुएशन चल रही होगी उसको एक्सप्लेन किया जाता है। हिमाचल की जो बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके स्टूडेंट्स, शिमला में जो यूनिवर्सिटी है या सोलन में, सिरमौर में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके स्टूडेंट्स आज भी परफॉर्म करते हैं, या मेलों में भी परफॉर्मेंस होती है किसकी, करियाला परफॉर्मेंस, राइट। नेक्स्ट आएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड में Raman. Raman is a folk theatre of Garhwal region in Uttarakhand. It has elements of theatre, music, historical, right. So मैंने आपको बताया ना, ज्यादा डीप में नहीं जाना। मोस्टली ये हमने एक जनरल आपने हमने कैरेक्टरिस्टिक क्या देखी, इन सभी परफॉर्मेंसेज में डांस भी है, म्यूजिक भी है और ड्रामा भी है, राइट। थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेज हैं ये, और मोस्टली ज़्यादातर परफॉर्मेंस जो है वो रिचुअल डिवाइन ही, उनकी थीम जो है वो डिवाइन है और, अ, किसी सेरेमनी, किसी रिचुअल के समय जो है वो परफॉर्म की जाती है, right, mostly around the festival season, ठीक है। तो ये बेसिक फीचर है सब में। हमें क्या ध्यान रखना है कि रमन का मतलब क्या है, ये एक डांस ड्रामा परफॉर्मेंस है, थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है। रीजन क्या है, उत्तराखंड। उत्तराखंड में भी कहाँ पर खासतौर पे गढ़वाल वाला region, right. Oral and written tales, so जो रीजनल टेल्स हैं वो उसमें सुनाई जाती हैं, ठीक है। This is a Raman performance, ये की जा रही है, ठीक है। देखिए गाँव वाले आकर बैठे हुए हैं, ये किसी एक मंदिर में परफॉर्म किया जा रहा है। It is celebrity celebrated annually in Baisakh month, यानी कि अप्रैल के महीने में, in the courtyard of Bhumiyal Devta temple situated in Chamoli district of Garhwal. अब ये इसका स्पेसिफिक फीचर आ गया, ठीक है। चमोली डिस्ट्रिक्ट में भूमियाल देवता के मंदिर के प्रांगण में देखिए ये परफॉर्म किया जा रहा है Raman performance, right. Raman has been, अब ये इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को की representative list of intangible cultural heritage of humanity की लिस्ट में ऐड किया गया है इस परफॉर्मेंस को। तो ये इंपॉर्टेंट परफॉर्मेंस हो जाती है। जितनी भी यूनेस्को में ऐड की गई है ना, यूनेस्को ने intangible cultural heritage of humanity में ऐड करी है, वो सारी इंपॉर्टेंट परफॉर्मेंसेज हैं, ठीक है, ध्यान रखना उनका नाम। नेक्स्ट आएगी नॉर्थ इंडिया की बात करें तो नॉर्थ इंडिया में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, ठीक है, मालवा वाला जो रीजन है, यहाँ पर स्वांग रचे जाते हैं, ठीक है, स्वांग रचे जाते हैं। It evolved in eighteen century and includes theatrics and mimicry, नकल की जाती है, accompanied by song and dialogue. तो अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं, राजस्थान से बिलोंग करते हैं, तो आपने स्वांग जरूर देखे होंगे, ठीक है। It is dialogue oriented rather than movement oriented performance. So स्वांग में जैसे जितनी भी हमने साउथ इंडिया की फोक फोक ड्रामा परफॉर्मेंसेस देखी, उसमें मूवमेंट बहुत है, उसमें डांस एलिमेंट ज्यादा है, उसमें म्यूजिक एलिमेंट ज्यादा है। इसमें क्या है, म्यूजिक बजेगा एक बार, फिर म्यूजिक बंद हो जाएगा और फिर जो आर्टिस्ट हैं वो डायलॉग्स बोलेंगे, ठीक है। तो इसमें डायलॉग्स पर ज्यादा ध्यान है, म्यूजिक और डांस परफॉर्मेंस पर तो बिल्कुल ही कम, right. The two important style of Swang are Rohtak and Hathras. Rohtak के स्वांग हरियाणा और उत्तर प्रदेश में हाथरस के स्वांग, ठीक है। The language used in Rohtak is Haryanvi, while Hathras में ब्रज भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, राइट, जो वेस्टर्न यूपी की भाषा है, ब्रज भाषा, मतलब मथुरा के आसपास की। नेक्स्ट आएगी नौटंकी की जा रही है, है ना, बोला था ना क्या नौटंकी चल रही है। सो क्या है ये, एक थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है। It is usually associated with Uttar Pradesh. It was, so region नौटंकी का क्या है, Uttar Pradesh, right. It was mostly popular form of entertainment prevalent in these areas before the advent of cinema. तो सिनेमा आने से पहले नौटंकी चलती थी। सो, बहुत सारे ड्रामा ग्रुप्स हुआ करते थे, वो गांव-गांव जाकर फेस्टिवल सीजन में मेलों के दौरान परफॉर्मेंस किया करते थे और वही उनकी आमदनी का स्रोत था। फिर सिनेमा आ गया, फिर बड़े लेवल पर नौटंकी होने लगी, right. The most popular centres of traditional theatre form of Kanpur, Lucknow and Hathras. Hathras में सांग भी रचे जा रहे हैं और हाथरस में नौटंकी भी चल रही है। नेक्स्ट आएगा रासलीला। अब Raslila is the name suggest Lord Krishna की जो लीलाएं हैं, right. It is based exclusively on Lord Krishna's pranks, pranks and legends. It is a popular form of folk theatre in region of Mathura and Vrindavan in Uttar Pradesh, especially during the festival of Krishna Janmashtami and Holi. में रासलीलाएं डांस परफॉर्मेंस में भी देखा था हमने, अब ड्रामा में भी देख लिया। नेक्स्ट आएगा Alha. It is popular song story style form based on Alha Khand poem. This is widely performed in Bundelkhand region. ठीक है, रीजन ध्यान रखना है। अल्हा का मतलब क्या है? एक डांस ड्रामा परफॉर्मेंस है, थिएट्रिकल परफॉर्मेंस है। किस रीजन में? बुंदेलखंड में। और अल्हा खंड जो पोएम है वहां से इसका साहित्य जो है वो निकलता हुआ नजर आ रहा है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं ईस्टर्न इंडिया में चलते हैं। अब नॉर्थ में देख लिया हमने, सांग रचे हमने, नौटंकी देखी, ठीक है, उसके अलावा अल्हा देखा, हिमाचल प्रदेश का, उत्तराखंड का भी देखा, जम्मू कश्मीर के भी देखे। अब हम आते हैं ईस्ट साइड। ईस्ट साइड होती हैं जातरें। अब जातरें जो है वो उत्तराखंड और हिमाचल में भी होती है, लेकिन जो जातरें उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में होती है वो देवी देवताओं को दी जाती है, राइट, जिसको अन्य मतलब जो हिंदी भाषी राज्य है उनमें जगरातों के नाम से जाना जाता है, हम हिमाचल में उसे जातरों के नाम से जानते हैं। But there are Jatra dances as well as dramatical performances. कहां पर? ईस्ट की। कहां पर? असम, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा वाले रीजन में। Popular in Orissa and eastern Bihar, it originated in Bengal in fifteen century as a result of Bhakti movement. Bhakti movement से डेवलप होता है, तो इसकी थीम भी क्या है? डिवाइन होगी और ज्यादा आपको वैष्णविज्म की तरफ झुकते हुए नजर आएंगे, right. Krishna Jatra became popular due to Bhakti saint Chaitanya's influence. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ध्यान रखना है आपको। Jatras are travelling theatre groups which perform under the open sky, fairs in honour of gods. So जब भी फेयर होता है कहीं तो वहां पर जातरें जो है वो पहुंच जाती हैं परफॉर्मेंस देने के लिए, right. With religious religious rituals and ceremonies have within their framework musical plays are known as Jatra. So musical plays होते हैं ना, ड्रामा जो है वो म्यूजिक पर आधारित जो है वो ड्रामा किया जाता है। और थीम क्या होती है? मोस्टली वैष्णविज्म थीम होती है, ठीक है, डिवाइन थीम होती है उसमें भी खासतौर पे वैष्णविज्म। नेक्स्ट आएगा दासकथिया, उड़ीसा से निकल कर आती है दासकथिया, एक डांस परफॉर्मेंस भी मैंने आपको बताई थी। It owes its name to unique and indigenous type of musical instrument called kathi used in it. काठी जो है वो हाथ से बजने वाला एक इंस्ट्रूमेंट है, right. It is performed by two artist, gayak and the main singer and his accomplice Palia. तो गायक और पालिया दो बजाते हैं, पालिया परकशन पर होता है और गायक जो है वो गाता भी है और काठी भी बजाता है हाथ से ऐसे। The performance is in form of worship and offering on a behalf of Das. तो दास अपनी काठी बजाकर अपनी परफॉर्मेंस दे रहा है, एज अ डिवोशनल मीन है उसका वो, राइट। अपनी डिवोशन को वो एक्सप्रेस कर रहा है अपने देवता के प्रति, hence Daskathia. The themes in Daskathia is generally description of narrative verses from Ramayana और रिलीजियस टेक्स्ट, और ज्यादातर जो है वो वैष्णविज्म पर बेस्ड होगा ये, राइट। नेक्स्ट आएगा अंकिया नाट। नाट से आप समझ गए कि नाटक है, राइट, ड्रामेटिकल परफॉर्मेंस है। It is a class of one act plays performed in Assam, sorry, class of one act plays performed in Assam and is attributed to the medieval saint and social reformer Shankardev. तो शंकरादेव जिन्होंने वैष्णविज्म को प्रोपगेट या प्रमोट किया असम वाले रीजन में, उनसे डेवलप होता हुआ नजर आता है ये अंकिया नाट। The play usually have dance, music and drama, songs and dances and performed in praise of Krishna along with dhar, along with drama. A particular presentation of Ankiya Naat is called Bhaona. तो Bhaona is a word used with Ankiya Naat. तो आपको ध्यान रखना, अंकिया नाट रीजन आसाम फीचर शंकरादेव से जुड़ा हुआ है, राइट। शंकरादेव से जुड़ा हुआ है तो कृष्ण लीलाओं से जुड़ा होगा, और Bhaona is a Ankiya Naat performance है, ठीक है, पर्टिकुलर परफॉर्मेंस ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी। सो फिर से मैं आपको बता रहा हूं, टर्म्स, रीजन और फीचर, राइट। नेक्स्ट आएगा ओजापाली। ओजापाली कहां से? असम से। It combines narrative singing and dancing and dramatic dialogue. So region क्या आ गया आपका? Assam, Ojapali. Narrative singing, dancing, dialogue, ये सारे एलिमेंट तो हमें सब में ही लगभग देखने को मिल रहे हैं ना। सिंस ये सारे ड्रामाज हैं तो नरेशन तो होगा ही किसी ना किसी स्टोरी का, ठीक है, प्लस म्यूजिक भी होगा, प्लस डांस भी होगा, एक्सेप्ट स्वांग में डांस पर ज्यादा जोर जो है वो नहीं देखने को मिलता है, नौटंकी में भी इतना जोर डांस पर देखने को नहीं मिलता है, right. The Oja is the main narrator singer. Oja कौन होता है? जो नरेट करता है, और पालिया, पालिया जो है वो साथ में बैठता है जो, ठीक है। पालिया वर्ड जो है वो हमने थोड़ी देर पहले दासकथिया में भी देखा था। And the Palis are his associate and the cymbals accompanying the performance. Cymbal बजाते हैं पाली पीछे बैठ के, ठीक है। The theatre of Assam has a story telling with dramatic techniques associated with worship of Mansa, the serpent goddess. So Mansa Devi की पूजा में ये थिएट्रिकल परफॉर्मेंस हो रही है। That is another feature of Ojapali. Name समझ गया ना आप, ओजा कौन है जो नरेटर है और पाली कौन उसका accomplice, right. The performance takes many days and is divided into three parts, Devkhand, बनिया खंड एंड भटियाली खंड। तो तीन खंडों में बांटा गया, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स है, राइट। सो यहाँ पर हमारी जो है वो परफॉर्मेंसेज होती हैं खत्म। ये एक टेबल है, इस टेबल के माध्यम से देख लीजिए और थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेज। वारी लीबा मणिपुर, विदेशिया बिहार, लोरिक चंदा छत्तीसगढ़, रास छत्तीसगढ़, पद्यानी केरला, उसके अलावा डांडिया रस राजस्थान, नाच्य मध्य प्रदेश, गोंडल महाराष्ट्र, कीर्तन महाराष्ट्र, नकल पंजाब, पाला उड़ीसा, छाओ ईस्टर्न इंडिया, छाओ जो है वो बंगाल बिहार उड़ीसा में परफॉर्म किया जाता है। उसके अलावा कुरवंजी तमिलनाडु, गोरादास गुजरात, गंभीर वेस्ट, गंभीर west, right, west India, west India मतलब राजस्थान और गुजरात वाले रीजन में, राइट। सो यहाँ पर आपको टर्म, मैंने आपको बोला ना टर्म का मतलब क्या है और रीजन क्या है, टर्म रीजन, टर्म रीजन के लिए आपको ये सारे ध्यान रखने हैं और कैरेक्टरिस्टिक्स, फीचर्स जो है वो मैंने आपको कुछ फोक परफॉर्मेंसेस के, फोक थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस के बताए ही। और क्लासिकल जो है वो तो आपको खासे ध्यान रखना ही है, उन पर तो सवाल बनते ही हैं घुमा फिरा के। लास्ट में देखते हैं कि आईपीटीए क्या है। आईपीटीए है Indian People's Theatre Association. So India का जो थिएटर है उसको कंजर्व करके रखना है ना, मैंने आपको बोला ना पहले पैट्रोनेज राजा महाराजा दिया करते थे, फिर पैट्रोनेज भारतीय सरकार ने देनी शुरू करी। Was established at national level on May 25, 1943 in Bombay, now Mumbai, right. So यहाँ पर गवर्नमेंट अब इंडियन थिएटर जो पीपल्स थिएटर है उसको पैट्रोनेज देने की कोशिश कर रही है। IPTA was founded by stalwarts like K A Abbas. ये वैसे तो it's a private association, right, but government जो है वो सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, या एनकरेज करती है गवर्नमेंट, क्योंकि यूनेस्को बहुत सारी ऐसी आर्ट्स को, ठीक है, थिएट्रिकल आर्ट्स को प्रिजर्व करने की कोशिश करता है, so as Indian government, right. Doctor Bhabha, Anil De Silva, Anil Sharda Jafri and Dada Sharmalkar कुछ जो है वो स्कॉलर्स हैं इंडिया के, endeavoured to bring theatre to people with the objective of creating social awareness and national integration. तो मैंने आपको बोला ना पोस्ट इंडिपेंडेंस में आपको समझाऊंगा कि किस तरह art and culture का इस्तेमाल नेशनल इंटीग्रेशन के लिए किया गया, और वहीं पर ही ड्रामा तो बहुत इंपॉर्टेंट परफॉर्मेंस है फिर इस तरह की, क्यों? क्योंकि ड्रामा के माध्यम से धीरे-धीरे नेशनैलिटी की भावना गांव-गांव तक पहुंचाई जा सकती थी और उसी के लिए काम करती है IPTA, right. IPTA soon became a movement and spread throughout the country with its socialistic and nationalistic fervor. IPTA Mumbai has staged more than 100 plays in various languages of India such as Hindi, Marathi, Gujarati, Telugu, Kannada, Punjabi and English. So IPTA की थिएट्रिकल परफॉर्मेंसेस पूरे इंडिया में फैल गई और जितने भी आर्ट स्कूल्स हैं, राइट, इंडिया में आर्ट कॉलेजेस हैं, वो सब आईपीटीए से जुड़े हुए जरूर हैं, राइट। IPTA Balmanch was performed in Bal Manch, sorry, Bal Manch was performed in 1984। ध्यान रखेंगे, बच्चों ने परफॉर्म किया आईपीटी के अंदर, right. It is a children's theatre wing which staged plays with young artists from different socio-economic backgrounds. बहुत इंपॉर्टेंट। सो बहुत सारे एक्टर्स जो छोटी उम्र से ही इस पर, मतलब समझ रहे हैं, ऐसे लोग, ऐसे बच्चे जो छोटी उम्र से ही एक्टिंग की तरफ घुसना चाहते हैं, तो वो आईपीटीए के बाल मंच को ज्वाइन करते हैं, ठीक है। फिर आईपीटीए में वो थिएट्रिकल परफॉर्मेंस करते हैं, कई साल थिएटर करते हैं, ठीक है। कई साल थिएटर करने के बाद फिर वो national school of drama join करते हैं, फिर नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में कई साल थिएटर करते हैं वो। कई साल के थिएटर के बाद उनका अगर टैलेंट स्पॉट किया जाता है तो उनको बॉलीवुड या अन्य इस तरह की बड़ी इंडस्ट्रीज में मौका मिलता है, ठीक है। यस, यहाँ पर आज हमारा ये सेशन खत्म होता है। इस सेशन की पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेगी? मेरे टेलीग्राम चैनल Chauhan sir history से। उसके अलावा जैसे कि मैंने बोला ना, 2 साल की Subscription अगर सिलेक्शन नहीं होता है तो 1 साल की और मिलेगी, ठीक है। ये Unacademy का प्रॉमिस है आपसे, ठीक है। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं, जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और कोड यूज करें Chauhan sir history, राइट। उसके अलावा जीएस प्लस ऑप्शनल लेते हैं अगर आप, तो उसमें आपको स्टडी मटेरियल भी मिल रहा है, प्लस टेस्ट सीरीज भी मिल रही है। और अगर आप 2 साल का लेते हैं तो प्रॉमिस भी मिल रहा है कि 1 साल का और मिल जाएगा अगर सिलेक्शन नहीं होता है तो, ठीक है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इन वीडियोस को। और भैया आप लोग शेयर नहीं करते हैं मेरे वीडियोस को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अगर आपको बेनिफिट हो रहा है तो, और बच्चों को भी करवाइए बेनिफिट, क्यों लालची हो रहे हैं आप इतना, ठीक है। सो खत्म करता हूँ आज का ये सेशन, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, take care, have a nice day.